यूनिट 12 में अपना जो एक सब्जेक्ट चल रहा था Forest Surveying and Engineering, उसमें पहला जो पार्ट था जिसमें फॉरेस्ट रोड एंड ब्रिजेस वगैरह थे, जैसे हम डिस्कस कर चुके थे। अब उसका अगला पार्ट आएगा जो है बेसिकली अपने फॉरेस्ट सर्वेइंग और लेवलिंग, जिसमें कंटूरिंग वगैरह भी आ जाएगा। इसे इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे और इसके बाद आएगा Forest Engineering, जो या तो इसी के लास्ट में होगा या फिर अगले में देख लेंगे। यहाँ पर फॉरेस्ट सर्वेइंग का एक्चुअल में स्टार्टिंग में जो इंट्रोडक्टरी पार्ट देखा जाए तो इसमें हमें बेसिक टर्मिनोलॉजी से मतलब है कि आखिर फॉरेस्ट सर्वेइंग होता क्या है और लेवलिंग होता क्या है और फिर इसका क्या इम्पोर्टेंस है। Forest Surveying का बोला जाए, यानी कि अगर सर्वेइंग का बोला जाए तो जैसे आपके पास एक बड़ा सा फॉरेस्ट एरिया है, ये सपोज आपके पास है 250 किलोमीटर स्क्वायर का। अब इसमें गवर्नमेंट की बिल्डिंग है, यहाँ पर, यहाँ पर कोई प्लांटेशन वर्क चल रहा है, यहाँ पर आपके एनुअल कूप वाला कोई सिस्टम चल रहा है, यहाँ पर कोई एक रिवर है जो यहाँ से निकल गई है। राजस्थान गवर्नमेंट का प्लान होता है कि इस एरिया को ज्वाइंट किया जाए और यहाँ पर इको टूरिज्म को प्रमोट किया जाए। तो इको टूरिज्म के प्रमोट के लिए आपको यहाँ से रोड डालना है इस टाइप से। अब ये जो रोड है वो इस टाइप से डालना है कि आपका ये प्लांटेशन वर्क के लिए भी हेल्प हो जाए, रोड फुल डिपार्टमेंट के लिए भी हेल्पफुल हो जाए और ये कहीं और भी नर्सरी वगैरह कर रही है उसके लिए भी हेल्पफुल हो जाए। तो आप ये रोड कैसे डालोगे, उस रोड के लिए कितना पैसा लगेगा, क्योंकि कितना लंबाई होगी रोड की, उसके कंस्ट्रक्शन में कितना मटेरियल यूज होगा, ये सारी चीज़ों के लिए आपको ज़मीन की वास्तविक पोजीशन पता होना बहुत ज़रूरी है। तो आप यहाँ क्या करोगे, यहाँ से लेकर के जो रोड जो आपकी डल रही है उसका पूरा का पूरा मेजरमेंट लिया जाएगा। जैसे ये यहाँ पर एक डम्पी लेवल ले लेगा और एक बंदा यहाँ पर ये ले लेगा और ये फिर पूरी जो डिस्टेंस है उसे मेजर करते चले जाएँगे। इससे दो बातें पता पड़ेंगी, एक तो ये रोड की लंबाई मालूम पड़ जाए कि एक्चुअल में ये रोड कितना लंबा रहेगा, दूसरा इसके जो डिफरेंट पॉइंट्स है उससे ऑफसेट डाल के हम ये निकाल लेंगे कि ये जो साइड ऑब्जेक्ट्स हैं इनकी ये मेन रोड से क्या डिस्टेंस रहेगी। और फिर तीसरा पॉइंट है, अगर इस एरिया को पूरे को मेजर करना हुआ तो हमें ये समझ में आ जाता है कि आखिर एरिया कितना बड़ा है और इस एरिया के जो मेजर ऑब्जेक्ट है उनकी इस पूरे एरिया में पोजीशन क्या है, यानी कि उनकी लोकेशन क्या है एक्चुअल में मैप में। तो ये जो सर्वेइंग है ये हेल्प करता है हमें डिफरेंट ऑब्जेक्ट की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है उसको आइडेंटिफाई करने में, उसको you major करके मैप प्रिपेयर करने में, क्योंकि फाइनली तो हम जो सर्वेइंग कर रहे हैं उसका हमें मैप ही बनाना है।
अब ये जो एरिया है ये ऐसा तो होता नहीं कि बिल्कुल यूपी की तरह बिल्कुल प्लेन एरिया हो, ऑब्वियसली एरिया थोड़ा ऊंचे नीचे वाले होंगे। तो आपको क्या करना होगा, कुछ एरिया को बताना होगा कि ये एरिया थोड़ा ऊपर है, ये एरिया थोड़ा नीचे है। अब अगर आपसे ये बोल दिया जाए कि ये कितना ऊपर है कितना नीचे है, तो आपको कोई ना कोई एक बेस लाइन लेके चला चलना पड़ेगा। ये जो बेस लाइन है इसे हम बोल देते हैं डेटम लाइन। डेटम लाइन कई बार पूछी जा चुकी है कि डेटम लाइन क्या है। तो एक लाइन आपने ले ली, उसके बेस से आपने किसी पॉइंट की ऊंचाई या नीचाई को मेजर करते हैं। तो जब आपका मेजरमेंट वर्टिकल होता है तो वर्टिकल मेजरमेंट को बोला जाता है लेबलिंग, जबकि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को मेजर करने को बोलते हैं सर्वेइंग। दोनों टर्म का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। अब लेबलिंग से ज़्यादातर एक, एक तो टर्म जुड़ा हुआ है डेटम लाइन का, दूसरा है अगर एग्जांपल में देखना आपको तो आपने कई बार ट्रेन में जब भी जर्नी करते हैं तो जब भी अपना कोई रेलवे स्टेशन आता है उसका एक एंट्री और एग्जिट के टाइम पे एक बोर्ड लगा होता है, जिसमें वहाँ पर आगे सिटी लिखा होगा हिंदी में, फिर इंग्लिश में या लोकल लैंग्वेज में लिखा होगा, और वहाँ पर नीचे छोटा सा एक लिखा होगा कि ये मीन सी लेवल पर, मीन सी लेवल से कितनी ऊंचाई पे है। तो यहाँ पर मीन सी लेवल एक टाइप से डेटम लाइन ली गई है, जिसके बेस पे कोई जो सिटी है या वो रेलवे स्टेशन है उसकी ऊंचाई दे दी गई है, जैसे मीन सी लेवल से 250 मीटर हाइट पे है। तो ये डेटम लाइन है और उस पर्टिकुलर जो आपकी बेस लाइन है उससे आप किसी पॉइंट की ऊंचाई नीचाई को मेजर कर रहे हो, जिससे जब आप लंबे पे जाओगे, अगर इस मैप में कोई यहाँ पर है यहाँ पर है, तो वो बता सकता है कि वो एक्चुअल में इस पॉइंट से ये कितनी ऊंचाई पे है या ये पॉइंट इस पॉइंट से कितना ऊंचाई है। तो कहीं ना कहीं एक बेस लाइन से ही करेंगे। तो दो टर्म हो गए अपने, एक है सर्वेइंग और दूसरा है लेबलिंग। अब अपना मुद्दा आता है आखिर इनका हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस है। पहला तो है कि Forestry में बहुत सारे टाइप के मैप बनते हैं, जिसमें आपने सबसे ज़्यादा पढ़े होंगे वर्किंग प्लान के अंदर। तो वहाँ पर जो बहुत सारे टोपोग्राफिक मैप बनेंगे वो मैप तभी बनेंगे जब आपको अपने एरिया का सर्वे करोगे और उस एरिया का आपको ये मालूम होना चाहिए कि कौन सा ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, आपका जो कंपार्टमेंट है उसकी बाउंड्री कितनी है, कौन सा उसमें अगर कोई पिलर है उसकी पोजीशन क्या है। तो पिलर को भी अगर मैप में मार्जिन करोगे तो आपको पिलर की लोकेशन सही से पता होनी चाहिए, और ये सब कैसे पता पड़ेगा आपको मैप प्रिपेयर करके, और वो मतलब सर्वेइंग, सर्वेइंग एंड लेवलिंग ही करनी पड़ेगी तब आपको ये बना पाओगे। अब इसमें एक है जैसे टोपोग्राफिक मैप है, दूसरा है कैडास्ट्रल मैप है। कैडास्ट्रल मैप और टोपोग्राफिक में डिफरेंस ये हो जाता है कि टोपोग्राफिक में हम जनरली ऊंचाई नीचाई सीधे दिखा देते हैं, टोपोग्राफी जो है उसे दिखा देते हैं।
टोपोग्राफिक मैप में हम किसी को ये नहीं दिखाते कि कौन सी प्रॉपर्टी किसकी है, कहाँ पर क्या ख़त्म हो रहा है, कहाँ रोड है, ये चीज़ें को टोपोग्राफी में जनरली हम ऊंचाई नीचे को ही दिखा देते हैं। लेकिन कैडास्ट्रल मैप में आपको जैसे आप कोई सिटी का मैप है उसे देख लो तो वहाँ पर पता पड़ जाएगा कि ये इस टाइप का मैप होगा, यहाँ पर ये बिल्डिंग है, ये भाऊ साहब की बिल्डिंग है, ये इनकी बिल्डिंग है, ये किसी थर्ड पर्सन की बिल्डिंग है, इसमें कोई कॉम्प्लेक्स है। तो इस टाइप की बाउंड्री जिसमें ये इस टाइप की जो डिनोमिनेशन दे रखे हैं, या ये बोलो कि एक टाइप से बिल्डिंग या जो एरिया है उसकी ओनरशिप को भी इसमें शो किया गया है। तो उस टाइप की जो मैप होते हैं उन्हें बोलते हैं कैडास्ट्रल मैप। तो सर्वेइंग एंड लेवलिंग का एक पहला तो ऑब्जेक्टिव होता है अपने डिफरेंट टाइप के मैप्स बनाना। दूसरा जो अपने लिए इम्पोर्टेंस है कि जैसे ब्रिटिश के टाइम पे एक सिटी से दूसरी सिटी के बीच की क्या डिस्टेंस है, तो या फिर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की बात की जाए तो जो ऑफिस है, एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस के बीच की डिस्टेंस कितनी है, ऑफिस से लेकर के प्लांटेशन एरिया या नर्सरी एरिया या जहाँ पर अभी फिलिंग ऑपरेशन चल रहा है उनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, कंपार्टमेंट का साइज क्या है, तो ये सारी चीज़ें हमें सर्वेइंग एंड लेवलिंग से ही मालूम पड़ेगा। फॉरेस्ट रोड और ब्रिज बनाना हो तो सर्वेइंग लेवलिंग करनी ही पड़ेगी। अब मान के चलो आपका कोई फॉरेस्ट का एक स्पेसिफिक एरिया है जहाँ पर फॉरेस्ट फायर के केसेस ज़्यादा होते हैं, तो इसके लिए आपको कितना टाइम लगेगा यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में, अगर फायर मैनेजमेंट कर रहे हो आप तो उसके लिए भी आपको डिस्टेंस पता होगी, तभी उसी के हिसाब से आप प्लानिंग कर पाओगे। या फिर जैसे इंक्रोचमेंट का आजकल अच्छा मुद्दा चल रहा है कि फॉरेस्ट इंक्रोचमेंट है, तो ये कहाँ से करोगे, चाहे तो आप ज़मीन पे जाओगे, ज़मीन पे जा कर के उसकी एग्जैक्ट अपने पिलर की पोजीशन निकालोगे, चार साल बाद फिर पोजीशन देखोगे, अगर पोजीशन चेंज हुई है मतलब इंक्रोचमेंट किया गया है, कहीं से पिलर को हटाया गया है, मूव कराया गया है। तो इस टाइप से जो चीज़ें हैं उन्हें हम यहाँ पर यूज कर लेते हैं। बहुत सारे यूज हैं इसमें। बेसिक जो है अपने ऑब्जेक्टिव उन्हें देख करके आपको समझ में आ जाता है कि हाँ ये यूज किया जा सकता है। अब जैसे अपन एग्रो Forestry था तो एग्रो Forestry में अपन ने डिफरेंट टाइप के एग्रो Forestry सिस्टम को चार बेसिक पिलर लेकर के उन्हें क्लासीफाई किया था। वैसे ही ये सर्वेइंग और लेवलिंग है, इसके भी बहुत सारे बेस होते हैं, उनके बेस पे इसको क्लासीफाई किया जाता है। तो जैसे पहला बेस है जिसके अंडर अपन जो क्लासिफिकेशन है उसमें दो टाइप से करते हैं, एक को बोलते हैं प्लेन सर्वे और दूसरे को बोलते हैं जियोडेटिक सर्वे। प्लेन सर्वे मतलब वहाँ पर हम ये मान लेते हैं कि जो अपनी ज़मीन है वो फ्लैट है, अर्थ गोल नहीं है, बिल्कुल फ्लैट है, थाली की तरह फ्लैट है। अब ऐसा क्यों मान लेते हैं, मान के चलो आपका जो सर्विंग एरिया है वो 250 किलोमीटर स्क्वायर से छोटा है, मतलब छोटा एरिया है। जैसे कि आपका इरिगेशन डिपार्टमेंट का किसी डिस्ट्रिक्ट का प्रोजेक्ट चल रहा है, किसी डिस्ट्रिक्ट में उसे कैनाल बनानी है, नहर का खुदाई का काम चल रहा है, तो वो ढाई सौ स्क्वायर किलोमीटर से कम का एरिया है, तो वो ज़्यादा पचड़े में नहीं पड़ता। वो ये मान लेगा कि अर्थ जो है वो फ्लैट है।
तो अर्थ का जो कर्वेचर है, जैसे कि अपना अर्थ जो है वो एक्चुअल में जैसे गोल है तो ये होता है कर्वेचर उसका, मतलब कितना राउंड है। तो ये कर्वेचर को कंसीडर नहीं करता, वो सीधा करेगा कि आपकी एक सिटी ये है, एक दूसरा टाउन ये है, इनके बीच की डिस्टेंस जो है वो 250 किलोमीटर है, वो है। वो ये चक्कर में नहीं पड़ेगा कि हाँ इनके बीच की 250 एग्जैक्टली नहीं है, ये अर्थ की ऐसी है, एक यहाँ है एक यहाँ है, तो बोला 250 तो ये है, एक्चुअल डिस्टेंस यहाँ पर थोड़ा कम हो जाएगी, वो 250 ना हो गया 249.8 कुछ है। तो ये जो छोटे सर्वे होते हैं इसमें इतनी सारी चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती कि हम अर्थ के कर्वेचर को भी कंसीडर करें। तो हम रफली है, तो पहला तो याद रखो कि जो 250 किलोमीटर स्क्वायर एरिया से नीचे के हैं, जहाँ हम अर्थ को का कर्वेचर को कंसीडर नहीं करते हैं, ऐसे केस को हम बोलते हैं प्लेन सर्वे। अब ऐसे सर्वेइंग का एरिया जहाँ जो अपना जो एरिया है वो बहुत बड़ा है, खासकर जब वो 250 किलोमीटर स्क्वायर एरिया से बड़ा एरिया है, उस केस में अगर अपन प्लेन अर्थ को फ्लैट मान के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच की डिस्टेंस जो है वो मेजर करने लगे, तो एक्चुअल में जो डिस्टेंस है वो हमें एक्चुअल डिस्टेंस नहीं मिलेगी। तो उसके केस में हमें अर्थ का कर्वेचर भी मेजर करना पड़ता है, जिससे उस पॉइंट के बीच की डिस्टेंस जो है वो एक्चुअल मिल पाए। तो ये कहाँ किया जाएगा, जो बड़े एरिया है, जैसे बड़े एरिया जैसे कि गवर ये जो सर्वे ऑफ इंडिया या फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है, जो ये सर्वे करती है ये बड़े एरिया का करती है, पूरे नेशनल लेवल पर करती है। तो इस केस में अर्थ का कर्वेचर भी मेजर करना पड़ता है। इसका एक एग्जांपल ले लो कि अगर अर्थ को राउंड मान लो और ये अपना इंडिया का मैप है, तो अगर कन्याकुमारी से आपको जम्मू कश्मीर में सपोज यहाँ इंदिरा जो कोल है और यहाँ पर अपना मतलब इंदिरा पॉइंट और इंदिरा कोल के बीच की अगर डिस्टेंस आपको निकालनी है, तो आप बिल्कुल प्लेन सर्वे के हिसाब से आपकी डिस्टेंस जो है वो बिल्कुल सीधी आ जाएगी, लेकिन एक्चुअल डिस्टेंस ये ये नहीं होगी। एक्चुअल डिस्टेंस क्या, क्योंकि अर्थ कर्व है, तो ये इंदिरा पॉइंट ले लो, ये इंदिरा कोल ले लो, तो इनकी डिस्टेंस अपन ये मेजर कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअल डिस्टेंस ये है, क्योंकि इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो लगभग 3300 किलोमीटर के ऊपर का है, मतलब बहुत लंबा ये डिस्टेंस है, यहाँ कर्व होगा और ये जो कर्व है वो एक्चुअल डिस्टेंस कम आएगी। मतलब अगर यहाँ पर सपोज ऊपर से डिस्टेंस अपनी 3300 किलोमीटर है, तो यहाँ से ये डिस्टेंस आ जाएगी 3100 किलोमीटर के आसपास, मतलब दो की जब कर्वेचर लेंगे तो डिस्टेंस कम आएगी। तो जियोडेटिक सर्वे वहाँ किया जाएगा जहाँ एरिया अपना बड़ा है। अब जैसे ये एक बेस हो गया, दूसरे भी बेस होंगे, उन्हें देखेंगे। पहले यहाँ पर प्लेन सर्वे और जियोडेटिक सर्वे है, इसका डिफरेंस आपको याद बिल्कुल होना चाहिए कि यहाँ अर्थ कर्वेचर किसमें करेंगे किसमें नहीं करेंगे। दूसरा एरिया का है, तीसरा अर्थ को क्या मान के चलते हैं। अब ये कुछ दूसरे बेस हैं उन्हें देख लेते हैं। पहला है कि आपका किस ऑब्जेक्ट पे है, मतलब ऑब्जेक्टिव क्या है आपका सर्वेइंग करने का। जैसे जियोलॉजिकल डिपार्टमेंट है तो वो ये दिख रहा है कि कहाँ पर कौन से मिनरल्स हैं, तो इनके जो मैप बनेंगे उसमें आपका जियो जियोलॉजिकल डिस्ट्रीब्यूशन मिलेगा। जैसे आपने कभी पास्ट हिस्ट्री वाले देखे होंगे, कौन सा क्रिस्टेशियन का मैप है, जुरासिक पीरियड के है, ट्रायसिक पीरियड के है। तो इस टाइप का जब मैप आप देखोगे तो वो मैप में किसी स्टेट की बाउंड्री नहीं होती, पॉलिटिकल मैप नहीं होते हैं वो, उसमें अजीब ही टाइप की रॉक का डिस्ट्रीब्यूशन दिखाया गया होगा। यहाँ पर अगर मिलिट्री का देखोगे तो मिलिट्री के अपने हिसाब से जो उनके ऑब्जेक्टिव है तो मैप वही होगा, बाउंड्री वही होगी, लेकिन अंदर का जो लोकेशन होगा वो उनके हिसाब से होगा। आर्कियोलॉजी वाले अपना दिखा रहे होंगे, जी ये जो माइनिंग वाले हैं वो अपने कर रहे होंगे, मतलब जो ऑब्जेक्टिव है सर्वेइंग का उसके हिसाब से मैप अलग अलग बनते हैं, सर्वेइंग के मेथड अलग अलग होते हैं। तो इस टाइप से हम सर्वेइंग को इसके हिसाब से डिफाइन मतलब क्लासीफाई कर लेते हैं। दूसरा कर सकते हैं कि आखिर जो फील्ड जिसमें सर्वे किया जा रहा है वो कैसा है, वो ज़मीन में किया जा रहा है, वो मैराइन में किया जा रहा है, वो स्पेस में किया जा रहा है। स्पेस में कैसे कि मून की आपसे डिस्टेंस कितनी है, मून से मार्स की डिस्टेंस कितनी है, आपसे सन की डिस्टेंस कितनी है। तो इस टाइप के जो है वो एस्ट्रोनॉमिकल सर्वेइंग हो गए। स्काई में भी कर सकते हो, अगर फ्यूचर में हमारे जो पूरा पूरा अगर मैप बनता है, खासकर जो ड्रोन है, इस टाइप के बाद पॉसिबिलिटी के फ्यूचर में एक पूरा स्पेस को भी एक टाइप से जैसे अपने प्लॉटिंग होती है ज़मीन पे, इस टाइप से प्लॉटिंग कर दी जाए और उस फिर एक रूट रूट के थ्रू इन्हें उड़ाया जाए। तो ऐसा फ्यूचर में भी पॉसिबल हो तो फिर हम स्काई में भी सर्वेइंग कर सकते हैं। नेक्स्ट बेस्ड होता है कि आप जो सर्वेइंग कर रहे हो वो किस इंस्ट्रूमेंट के बेस पे कर रहे हो। अब यहाँ पर कुछ इंस्ट्रूमेंट है, हो सकता है इनमें से आपको एकदम समझ में ना आए, लेकिन जैसे जैसे ये सब्जेक्ट स्टार्ट आगे बढ़ेगा आपको ये जो चीज़ें हैं ये चीज़ें एंडिंग तक आके एक एक टर्म क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हमने जो सर्वेइंग था बेसिक उसे देख लिया। अब सर्वेइंग को जब आगे करोगे, खासकर चैन सर्वे आएगा, कंपास सर्वे आएगा, तो वहाँ पर दो प्रिंसिपल की बात की जाती है। वहाँ पर दो प्रिंसिपल चलते हैं, एक है उनमें ट्रायंगुलेशन और दूसरा है ट्रैवर्ज। ट्रायंगुलेशन प्रिंसिपल का मतलब ये होता है कि आप जो एरिया है उसे छोटे-छोटे ट्रायंगल में डिवाइड कर देते हो, और क्योंकि आपको ट्रायंगल का जो एरिया है वो निकालना आता है, तो सपोज इसका आपने एरिया कैलकुलेट कर लिया, इसका कर लिया, इसका कर लिया, इसका कर लिया, तो इन सभी ट्रायंगल की जब आप एरिया कैलकुलेट कर लोगे और यहाँ पर सभी का टोटल कर दोगे तो आपको इस पूरे एरिया का जो वॉल मीन्स कितना टोटल एरिया है वो आपको एरिया मिल जाएगा। दूसरी, जब आप इसके मैप बनाओगे तो जैसे इस ट्रायंगल में कोई ऑब्जेक्ट है, इसमें है, तो आपको इस पूरी पूरे एरिया का ये भी मालूम पड़ गया कि आपका कौन सा ऑब्जेक्ट किस ट्रायंगल के अंदर है।
तो ये ट्रायंगुलेशन सर्वे है जिसमें ट्रायंगल बना के करते हैं, बट इसके साथ दिक्कत ये है कि ट्रायंगुलेशन सर्वे जब करेंगे तो एरिया छोटा होना चाहिए और कम से कम ये ट्रायंगल जो बनेंगे ट्रायंगल सही बनना चाहिए, तो वो फ्लैट एरिया मतलब एरिया छोटा हो, फ्लैट हो और इसमें इसके सभी कॉर्नर आराम से उसे विजिबल दिखना चाहिए। विजिबल नहीं होंगे तो फिर ये ट्रायंगल सही से बन नहीं पाएगा। दूसरा है ट्रैवर्जिंग। ट्रैवर्जिंग का मतलब होता है कि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाते हो, दूसरे से तीसरे पे गए, जैसे यात्रा नहीं करते हो, ट्रेवलिंग कर रहे हो ट्रैवर्जिंग में, तो आप इस टाइप से मूव करते रहते हो, अपनी जैसी इच्छा होती है वैसे मूव करते रहते हो। बस ये है कि आप जब ए पॉइंट से बी पे जाते हो तो आप अपना जो नॉर्थ है, कंपास जो है, कंपास से इसका एंगल मेजर कर लेते हो। फिर जब इधर जाओगे तब फिर एंगल ले लोगे, फिर इधर जाओगे तो फिर एंगल ले लोगे, तो फिर ये एंगल जो है उसको यूज करके आप इस पूरे एरिया को मेजर कर सकते हो कि यहाँ से आकर ए पॉइंट से एफ पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे अपने मैथ में क्वेश्चन आते हैं कि एक जो कोई पर्सन है वो ए पॉइंट से बी वेस्ट की तरफ गया 20 मीटर, फिर बोल देंगे राइट साइड की तरफ मोड़ के चला 40 मीटर, फिर इधर की तरफ गया 30 मीटर, फिर कहीं और घूम गया फिर 30 मीटर, फिर बाद में बोलेंगे कि ए पॉइंट से बी की डिस्टेंस कितनी है। तो ये जो है इसमें क्योंकि एंगल अपने 90 90 है, जबकि यहाँ पर जो है वो 90 डिग्री ना होकर के आपको कोई पर्टिकुलर एंगल दे दिया जाएगा और फिर लास्ट में अगर आप यहाँ से एक ही डिस्टेंस निकालोगे तो अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये ट्रैवर्जिंग हो गई। अब सर्वेइंग को अपन आगे डिस्कस करें उससे पहले अपने पास एक मेन मुद्दा आ जाता है, वो है लीनियर मेजरमेंट करना। मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में आप सर्वेइंग करोगे, ठीक है, एक पॉइंट से दूसरी की तरफ मेजर करोगे, लेकिन आखिर अपने पास ऐसे कौन से टूल होंगे जिससे ये पोल से दूसरे पोल के बीच की जो डिस्टेंस है उसे मेजर किया जाए। जैसे कि आप कैसे करोगे, आप कोई मीटर टैप लेके जाओगे, इंची टैप लेके जाओगे, मतलब आपके पास एक टूल हुआ टैप। खासकर अपन को ज़रूरत पड़ती है जब अपन कोई बड़ा कंस्ट्रक्शन वगैरह प्लान बना रहे हो। तो ये कौन-कौन से टूल होंगे? एक तो अपने पास जो पुराना ट्रेडिशन आ रहा है कि भाई अपन एक काम करेंगे, अपने आदत डाल देते हैं। जैसे अपने आपने देखा होगा जूते होते हैं, जूते के अंदर होते हैं फीते, तो एक फीते को दूसरे से बांध करके कुछ दिन 15-20 दिन प्रैक्टिस कराई जाती है, तो जो कदम है उनके बीच की जो डिस्टेंस उसे एक बार फिक्स कर दिया, फिर आप फीते छोड़ भी दोगे लेकिन आपके कदम की जो डिस्टेंस है वो एकदम बध सी जाती है। मतलब आपके कदम एक से दूसरे के बीच की जो डिस्टेंस है वो ऑलमोस्ट फिक्स ही हो जाएगी। ये लगभग जैसे पॉइंट सिक्स मीटर के समथिंग होता है। नोट्स में आपके में ज़्यादा क्लियर लिखा हुआ है, जो उसमें लिखा है वही एग्जैक्टली है। तो इसके बीच की एक डिस्टेंस को फिक्स कर दिया गया है। अब ये जो डिस्टेंस है उसके हिसाब से भी आप अपने कदम गिनते जाओ तो आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की जो डिस्टेंस है उसे मेजर कर सकते हो। इसे बोलते हैं पेसिंग या स्टेपिंग। दूसरा आपने देखा होगा जब अपन बाइक चलाते हैं तो उसमें स्पीडोमीटर लगा ही होता है, वो मेजर कर देता है।
आपका तीसरा है यह है पैसोमीटर, ये भी यही करता है। ये एक्चुअल में आपके जो स्टेप है उसे काउंट करता है। अब क्योंकि इसमें भी स्टेप जो है वो एक आइडियल लेके चलता है कि सामने वाला जो बंदा है वो एवरेज एडल्ट ही होगा और उनके एवरेज हाइट सेम ही है, तो कुछ पॉइंट सेंटीमीटर का जो फ़र्क है उसे छोड़ देते हैं, लेकिन मेजोरिटी जो है वो अपने जो स्टेप है उसे काउंट कर लेते हैं। फिर आपकी जो जीपीएस लोकेशन है उसके हिसाब से ये आपका निकाल देता है कि एक्चुअल में आप कितने किलोमीटर चले हैं। पैसोमीटर की बात की जाए तो एज ए एग्जांपल आपको पता होगा, जब राहुल गांधी जी कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर गए थे तो उस टाइम पे उन्होंने एक स्नैपशॉट शेयर किया था, तो वो वही पूरा था कि भाई इन्होंने कितने स्टेप अभी तक चल चुके हैं, कितने किलोमीटर इन्होंने जर्नी अभी कर लिया। तो ये जो है ये किससे मेजर किया इन्होंने, पैसोमीटर से, मतलब टूल वगैरह से। तो ये भी एक टाइप से आपको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की जो डिस्टेंस है, जैसे 34.31 किलोमीटर, तो ये हेल्प कर देती है कि इस पॉइंट से उस पॉइंट की कितनी डिस्टेंस है। और अपना जो फोर्थ है वो तो नॉर्मल सा टूल है, जिसमें अपन या तो चैन ले लो या जैसे अपन आजकल बोल देते हैं मीटर टैप ले लो, इंची टैप ले लो, उससे आप डिस्टेंस मेजर कर सकते हो। क्योंकि जो मीटर टैप या इंची टैप है वो तो आज है, पुराने ज़माने में आज से सौ साल पहले ये चीज़ इतनी अवेलेबल नहीं हुआ करती थी, तो उस टाइम पे एक ही टूल हुआ करता था, वो था आयरन की चैन। तो इसलिए क्योंकि वो पुरानी चीज़ें अभी भी चल रही हैं तो इसे हम बोलते हैं चैनिंग। अब जैसे यहाँ से पॉइंट को यहाँ पर मेजर करोगे तो फिर हम क्या करेंगे, चैन यूज कर लेंगे। अब यहाँ पर कुछ टूल और यूज होंगे जब अपन हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को मेजर करते हैं। उनमें एक तो होता है रेंजिंग रॉड। रेंजिंग रॉड कैसी ज़रूरत पड़ती है, जब भी आपने कभी ट्रेन से या बस से कभी सिटी के बाहर जब निकलते हैं तो वो एरिया जो जिनमें अभी नया नया कंस्ट्रक्शन वर्क चालू हो रहा होता है, वहाँ पर इस टाइप की जब प्लॉटिंग ये कर रहे होते हैं तो प्लॉटिंग की जो बाउंड्रीज है वहाँ पर ये रेंजिंग रॉड को फ्लैग के साथ लगा रखा होगा, क्योंकि ये फ्लैग से वो रेंजिंग रॉड है वो आसानी से डिटेक्ट हो जाती है। तो जो अपनी बाउंड्रीज है उन पे जो मार्किंग है उसे शो करने के लिए अपन रेंजिंग रॉड लगा देते हैं। दूसरा इसमें आता है चैन। चैन को अभी थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे आगे की स्लाइड में, क्योंकि पहले मैंने बोला कि स्टार्टिंग में जो टैप वगैरह हैं, जैसे अपने जो अपने इंची टैप है, टेलर टैप बोलते हैं, या मीटर टैप है, ये अवेलेबल नहीं हुआ करते थे। तो उस टाइम पे जो काम चलता है वो चैन से ही होता था। या फिर आपने देखा होगा जब आप आज भी कपड़ा लेने जाते हैं तो वो एक यार्ड से देता है, वो टैप से ना देके यार्ड से देता है। उस टाइम पे भी मेटल की एक लंबी सी यार्ड हुआ करती थी, तो उसी से सब कुछ नपाई चलती थी। तीसरा यहाँ पर जो कॉमन सा टूल है वो है वुडन पैक। क्या होता है कि कई बार आपके जो स्टेशन है जिसे आपने मेजर किया है इसमें, उनको परमानेंटली फिक्स करने की ज़रूरत होती है। उससे क्या होता है कि जब आपको दोबारा से कभी मेजरमेंट की ज़रूरत पड़े, जैसे कि आज आपने इस पूरे एरिया को मेजर किया, अब आप ये जो है आपके पास कम है रेंजिंग रॉड, तो आप क्या करोगे, इसे उखाड़ के लेके चले जाओगे। लेकिन बार बार ना करना पड़े तो आप यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर एक लकड़ी का खूंटा गाड़ दोगे। इसे बोलते हैं वुडन पैग, यानी कि खूंटा मान लो अपना, लकड़ी का एक खूंटा गाड़ दिया, काफ़ी अच्छा गहराई तक नीचे चला गया। अब इससे क्या है कि ये लोकेशन है वो परमानेंट है, आपको इसका नंबर मालूम है कि ये कौन सा है, ये वाला खूंटा मालूम है, इसका मालूम है और इसका मालूम है। तो अब इसके बाद क्या है कि अगर आपको ज़रूरत पड़ी किसी ये पॉइंट है और इसकी अगर डिस्टेंस की मेजर की ज़रूरत पड़ी तो आपको ये रेंजिंग रॉड से दोबारा से एरिया को मेजर करने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी खूंटे से दो से आपने अगर उसकी डिस्टेंस निकाल ली तो ये आपको मालूम है, तो एग्जैक्टली इसकी पोजीशन आपको मालूम पड़ गई। मतलब वुडन पैक का मतलब है कि जो आपने मार्किंग की है उसे परमानेंट बना देना। नेक्स्ट होती है ये एरो। एरो का मतलब तीर ही होता है, ये भी एक छोटा सा होता है, एक मतलब छोटा सा वायर है। इसका पर्पज़ क्या होता है कि जब आप उन चैनिंग करते हैं तो चैन की तो एक लंबाई जो है वो एक लिमिटेशन में है। तो चैनिंग जब की जाती है तो चैन में क्या होता है कि एक आदमी चैन को आगे से पकड़ा होता है, दूसरा पीछे से। अब अगर इस पॉइंट से यहाँ तक डिस्टेंस मेजर कर रहे हैं, हो सकता है इनके बीच की डिस्टेंस काफ़ी है, एक डेढ़ किलोमीटर लंबी भी हो सकती है। तो क्या करेंगे कि आगे वाला जो है वो यहाँ पर इनने चैन मेजर की, आगा आगे वाला यहाँ पर था, उसने इस एरो से क्या किया कि यहाँ पर मार्किंग कर दी ऐसे फिक्स जो थी। अब ये आगे चला गया तो ये पीछे वाला वो इस मार्किंग पे आकर के अपनी चैन यहाँ रख देगा और आगे वाला यहाँ पर आ गया। तो इस टाइप से एरो जो है वो एक टाइप से मार्किंग के में काम में हेल्प कर देता है और ये फिर आगे मूव करते जाते हैं। तो यहाँ पर अपना काम आ गया एरो। ये टूल में इतना काफ़ी है। इसके बाद आगे मेन मुद्दा अपना आता है चैन के टाइप पे। क्यों? क्योंकि इसी पे आपके अगर क्वेश्चन इस सब टॉपिक से जो है आपका लीनियर मेजरमेंट, इससे अगर क्वेश्चन आए तो आपके चैन पे ही क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर आते हैं क्वेश्चन चैन की जो पोजीशन क्या है और खासकर चैन के जो डिफरेंट टाइप है, जो पाँच छः टाइप की जो पाँच टाइप की चैन पढ़ते हैं उनके टाइप पे आते हैं क्वेश्चन। इनमें सबसे पहले आती है अपनी मीट्रिक चैन। मीट्रिक चैन का मतलब जो चीन है, चैन जो है उसकी जो लेंथ है वो मीटर में होती है। या तो चैन अपनी जनरली 20 मीटर की होगी या 30 मीटर की होगी। दूसरा, सिंपलिसिटी के लिए इसकी जो लिंक होती है वो 100 लिंक्स होती है। इसमें होगा क्या कि जैसे एक वायर है, ये वायर जो है साइड में राउंड कर दिया जाता है और ये वायर इधर का है जो राउंड कर दिया गया। इसको लिंक करने के लिए, इस वायर को इसको लिंक करने के लिए यहाँ तीन स्मॉल जो है वो रिंग, छोटी-छोटी रिंग्स होती है। तो एक लिंक जो होता है वो ये बीच वाली जो रिंग है इसके सेंटर से लेके इधर वाले की सेंटर, ये हो गई एक रिंग, एक लिंक।
ये पर्पज़ क्या है? वही है कि क्योंकि पुराने ज़माने में टैप वगैरह तो चलते नहीं थे और ऐसी कोई चीज़ें थी नहीं, रस्सियाँ जैसी चीज़ें फिक्स है नहीं, तो फिर वहाँ पर एक सॉलिड चीज़ चाहिए जिससे जो ब्रिटिश थे उनको मेजरमेंट के काम में आ जाए। अब चैनिंग के साथ एक दिक्कत और है कि आपके पास सपोज ये सौ लिंक है, आप मेजर कर रहे थे इस पॉइंट से यहाँ तक की डिस्टेंस, अगर आपकी चैन एक बार आपकी पूरी चैन हो गई, दूसरी चैन हो गई, तीसरी चैन हो गई, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप 20 मीटर चैन यूज कर रहे हैं तो 20-20 मीटर से चलता रहेगा कि ये 20 हो गया, ये 20 हो गया। अब अगर कोई ऑब्जेक्टिव जो है वो चैन यहाँ से यहाँ तक हो गई और आपका ऑब्जेक्ट कहीं यहाँ पर मिल गया, तो आपको अगर ये डिस्टेंस मेजर करनी होगी तो आप क्या करोगे, फिर यहाँ से लिंक काउंट करोगे, एक एक करके जाओगे क्या बार बार? तो ये काउंटिंग बार बार ना करनी पड़े इसलिए चैन के अंदर क्योंकि लिखा तो कुछ होता नहीं है, तो फिर वहाँ पर क्या करते हैं कि इस टाइप की पट्टियाँ सी टिप वो लगा रखी होती हैं मेटल की स्ट्रिप्स, इन्हें बोलते हैं टैलीज। तो ये टर्म याद रखो कि टैलीज क्या होती है। फिर टैलीज में क्या होती है, मार्किंग है। जैसे अपनी जो चैन है अगर ये 20 मीटर की ले लो तो 20 मीटर की जो बीच का है, जो बीच की है मतलब 10 मीटर इधर से 10 मीटर इधर से, तो जो बीच में होगी वो होती है अपनी राउंड टैलीज, इस टाइप की गोल होगी। और फिर जो इधर से टैलीज बढ़ती जाएंगी तो यहाँ पर जो टैलीज होगी, जो पहली सपोज जैसे ने पाँच मीटर पे लगाई अगर, तो पाँच वाली पे होगी, जिसमें जैसे ये जो दो है वो दूसरे नंबर की टैली होगी, ये तीसरे की है चौथी, ये तीसरी है चौथी, और ये पांचवें मतलब सेंटर वाली ये रही। जो सिंगल होगी उसमें ये दो जैसे इसमें है वो दो ना होकर के सिंगल होगा उसमें जो पहली होती है। तो इस टाइप से इधर से एक दो तीन चार से चलेंगे, सेंटर वाली राउंड आ जाएगी, और फिर इधर से एक दो तीन चार से चलेंगे। तो इस टाइप से इनको टैलीज को काउंट करके, टैलीज को देख करके बताया जा सकता है कि चैन की जो डिस्टेंस है वो इस पॉइंट से कितनी है। अब यहाँ पर एक तो क्वेश्चन आपको यही आ जाता है कि इसमें ब्रास का ये हैंडल होगा, ये मेटल की पूरी ये होगी, यहाँ पर ये टैलीज होंगी, और यहाँ पर बीच में तीन ओवल रिंग होती हैं, ओवल शेप रिंग। और जो एक लिंक होती है वो इसकी जो सेंट्रल रिंग है और इसकी जो सेंट्रल रिंग है उनके बीच की होती है। और मीट्रिक चैन की डिस्टेंस क्या होगी, 20 मीटर या 30 मीटर। दूसरा क्वेश्चन आ सकता है कि मीट्रिक चैन में कितनी होंगी, 100 लिंक्स होंगी। इसमें अब दूसरी चैन आएगी अपने में, वो है स्टील बैंड। स्टील बैंड जो है मतलब आपने देखा होगा 20-30 मीटर का एक ऐसा पूरा बैंड सा आता है जिससे वो निकल जाता है बाहर, छोड़ दोगे तो वापस पूरा अंदर चला जाता है। आजकल ज़्यादातर यही यूज किया जाता है, रिबन ऑफ स्टील। इसमें कोई दिक्कत नहीं होता, ये भी 20 से 30 मीटर के ही में आता है। अपने जो क्वेश्चन आएंगे वो आते हैं इन तीन से बेसिकली। सबसे पहली आती है इंजीनियर चैन। आपको ये याद रखना है कि इंजीनियर चैन की जो लंबाई है वो कितनी है। इंजीनियर चैन होती है हंड्रेड फीट की, क्योंकि सभी के सभी इंजीनियर पहले थे ब्रिटिश, तो ब्रिटिश है उन्हीं का एजुकेशन चल रहा तो वो फुट पॉइंट सेकंड में काम करते थे, तो उनका ये सौ फुट की चैन होती है और इसमें सौ लिंक होती हैं। तो इस टाइप से एक लिंक की जो डिस्टेंस है वो एक फिट होती है। बस इतना याद रखो कि इंजीनियर जो है वो दिमाग का दही नहीं करना चाहते हैं तो वो सौ फिट सौ लिंक, बस ख़त्म काम। दूसरी जो चैन होती है ये है गुंटर्स चैन। याद रखो ये कौन सी है, गुंटर्स चैन है। इसके साथ इम्पैक्ट है, मतलब एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है। इसी को गुंटर्स चैन को ही बोला जाता है सर्वेयर चैन या सर्वे चैन, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो यूज की जाती चैन वो यही है। गुंटर्स चैन के साथ इशू ये है कि ये लंबाई जो है वो होती है इसकी छियासठ फीट की। छियासठ फीट मतलब आपने जो फॉरेस्ट मेंसुरेशन है उसमें देखा होगा, छियासठ फीट का, फीट का मतलब होता है ट्वेंटी टू यार्ड, क्योंकि तीन फीट का एक यार्ड होता है। ये छियासठ फीट है और इसमें लिंक कितनी होती है, हंड्रेड। ये कई बार पूछा जा चुका है कि गुंटर चेन है उसमें कितने लिंक्स होते हैं और ये कितनी फीट की लंबी होती है। इंजीनियर चेन जहाँ सौ फीट की है, जबकि गुंटर चेन छियासठ फीट की है। लिंक दोनों में हंड्रेड हंड्रेड है। तो इसकी जो ईच लिंक है उसकी जो लेंथ है वो होगी point six six feet. Third जो है वो है रेवेन्यू चेन। ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट यूज़ करेगा। इनकी जो चैन है वो है थर्टी थ्री फीट लॉन्ग है और इसमें सिक्सटीन लिंक होती है। अगर इसमें सबसे ज़्यादा कोई क्वेश्चन पूछे गए हैं तो आपके इसी चैन के टाइप पे ही क्वेश्चन आया है। चैन के बाद कुछ जो टर्म है वो आते हैं, जिसमें एक है रेंजिंग। रेंजिंग का मतलब होता है आप एक जगह से दूसरी जगह की रेंज यानी कि डिस्टेंस को मेजर करना। अब डिस्टेंस को मेजर करने के दो तरीके होते हैं, एक होता है डायरेक्ट रेंजिंग और दूसरी है इनडायरेक्ट रेंजिंग। पहले डायरेक्ट रेंजिंग को देख लेते हैं। होता क्या है कि जैसे एक पॉइंट से बी पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है उसे आप जब मेजर कर रहे हो, तो अगर आप सीधे जा रहे हो आपको तो ठीक है, आपने दो लोग यहाँ से निकल गए और उधर चलते गए, लेकिन क्या है कि अगर लंबी डिस्टेंस है तो पॉसिबिलिटी रहती है कि आप उनके बीच में एग्जैक्टली स्ट्रेट लाइन में मेजर ना करके थोड़ा घुमाव हो गई लाइन में, तो आपकी जो डिस्टेंस है वो थोड़ा ज़्यादा आ जाएगी। तो इसमें रेंजिंग कैसे की जाए, इसका फिर एक तरीका होता है कि आप क्या करोगे कि दोनों कॉर्नर पर दो पोल लगा दोगे और बीच में दो लोग खड़े हो जाएंगे। ये यहाँ पर खड़ा होकर के इसे देखेगा कि इसकी जो क्रॉस कट रहा है ये इसमें आ रहा है या नहीं, तो फिर ये उसके हिसाब से इससे बोलेगा आगे हो पीछे हो। जब एक बार ये इसके हिसाब से ये फिक्स पॉइंट पे आ गया तो फिर ये इसको बोलेगा कि आगे जाना है या पीछे जाना है, इस, इसके हिसाब से। अब जैसे ये एक बार ये फिस फिट हो गया, फिर ये इससे फिर एडजस्ट करेगा, फिर ये इससे एडजस्ट करेगा, धीरे धीरे करके एक दोनों, दोनों ही लोग स्ट्रेट लाइन में आ जाएंगे। तो ये एक टाइप से इन्होंने बीच के कुछ पिलर लगा लिए, रेंजिंग रॉड लगा करके। सो अब इन्हें क्या है कि जब यहाँ से चैनिंग करेंगे तो नहीं ये इस पॉइंट को देख के ना करके इस पॉइंट को करना, तो ये इनकी पॉसिबिलिटी है कि ये सीधे स्ट्रेट लाइन में मेजर करें।
अब ये होती है डायरेक्ट रेंजिंग। डायरेक्ट रेंजिंग कब मानेंगे? जब आपको ये पोल से लेकर के ये पोल, जो दो पोल हैं ये आपस में सीधे सीधे विजिबल है। दूसरी होती है इनडायरेक्ट रेंजिंग। वो वो कंडीशन है जैसे बीच में कोई पहाड़ी आ गई है और उनके बीच के एक से दूसरे पोल नहीं दिख रहा है तो काम वैसे ही चलेगा, लेकिन बस ये है कि यहाँ पर जो दो पोल साइड वाले पोल है वो ये दोनों एक दूसरे को दिख नहीं रहे हैं, काम सेम है, बस ये दिख नहीं रहा है तो इनडायरेक्ट है, और दिख रहे होते हैं तो डायरेक्ट है। क्योंकि इसमें क्या कर रहा है कि ये वाला जो है वो इसको इसके हिसाब से एडजस्ट करवा रहा है, सेम काम यहीं पे वही होगा। अब यहाँ पर आपको एक तो रेंजिंग टर्म का मतलब होना चाहिए, और ज़्यादा इसमें कुछ सेंस अपना था नहीं सब्जेक्ट में, आपको चैन के टाइप हो गया, अपना काम हो गया। अब इसके रहे कुछ क्वेश्चन, जिसमें एक है लेंथ ऑफ सर्वेयर चैन। मैंने आपसे बोला था सर्वेयर चैन जो है वो गुंटर चैन को ही बोलते हैं, उसकी लेंथ कितनी है वो है अपनी 66 फीट है, यानी कि और चैन कितनी है मतलब लिंक कितनी है, 100 लिंक्स है, 100 लिंक्स है और 66, 66 फीट है। दूसरी थी रेवेन्यू चैन, ये थी 33 फीट की, ये कौन सी है, रेवेन्यू वाली है, और इसमें कितनी लिंक्स थी, 16। 100 फुट की कौन सी थी, इंजीनियर चैन थी जो 100 फुट की थी, और इसकी जो लिंक्स थी वो भी 100 थी। दूसरा है, हाँ यहाँ पर ये इन्होंने सर्वे चैन पूछा था, यहाँ पर लिख भी दिया गया है कि सर्वे चैन और गुंटर्स चैन जो है वो एक ही है। दूसरा लेंथ ऑफ गुंटर्स चैन, तो वही बार बार वही क्वेश्चन आएगा, 66 फीट हो गई आपकी। बीस तीस मीटर या 20 मीटर की अपनी होती है मीट्रिक चैन। नीचे एक क्वेश्चन है पिक द रॉन्ग मैच, कौन सा मैच है जो गलत है। यहाँ पर है पैसोमीटर, पैसो पैस मतलब कदम, पैसोमीटर क्या करता है, डिस्टेंस मेजरमेंट, तो ये अपना ठीक है। यहाँ पर बकाया के जो तीन है ये धीरे धीरे जैसे अपना सिलेबस ये आगे बढ़ेगा ये सब्जेक्ट, आपको ये तीन चीज़ें भी डिस्कस की जाएंगी। यहाँ पर अपना पहला ऑब्जेक्टिव था कि पैसोमीटर आपको समझ में आना चाहिए कि कदम दर कदम आप डिस्टेंस कर रहे हो, मतलब पैसोमीटर वाला डिस्टेंस मेजरमेंट का अपना पॉइंट जो है वो सही है। एक इसमें क्वेश्चन था the in surveying the instrument use to count the number of step in spacing along line. ये नंबर ऑफ स्टेप काउंट करने का बात करता है कि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रहे हो और आप कितने नंबर कितने डिस्टेंस तक चले हो, तो आपके जो स्टेप है उसे काउंट किया जाए, मतलब राहुल गांधी जी वाला काम। अब इसमें क्या किया जाए, एक तो है नैनोमीटर। नैनोमीटर का मतलब ही नहीं होता, वो तो डिस्टेंस को मेजर करने का काम होता है, उसका कोई यूज है नहीं।
अब दूसरा आता है यहाँ पर ओडोमीटर। ओडोमीटर यहाँ पर अपन ने कहीं पढ़ा नहीं है। ओडोमीटर जो अपने यूज किया जाता है ये है, इसे ओडोग्राफ या ओडोमीटर, ग्राफ मतलब पेपर फॉर्म इस टाइप का रिप्रेजेंट करना, तो ओडोमीटर इस टाइप के अपने जो व्हीकल वगैरह है उनमें लगाया जाता है। तो यहाँ ओडोमीटर भी अपना सेंस नहीं है। और नैनोमीटर तो है जो अपना मेजरमेंट है, जैसे अपने मीटर होता है, फिर उससे छोटी सेंटीमीटर होता है, फिर मिलीमीटर होता है। नैनो का मतलब ten to power minus nine metre, तो नैनो स्केल पे मेजर करना वो नैनोमीटर हो गया। स्पीडोमीटर है, स्पीड को मेजर करना, जो अपनी बाइक में ही स्पीडोमीटर होता है। तो इसका जो अपना आंसर जाएगा वो जाएगा नन ऑफ the above, यही अपना आंसर होगा, क्योंकि अपने लिए जो आंसर चाहिए था वो यहाँ पर है ही नहीं। इसमें आगे है कि engineer chain which is use to measure the distance is, engineer जो चैन होती है वो कितनी लंबी होती है। इंजीनियर चैन आपको बोला था सौ लिंक होती है, सौ फीट है, तो यहाँ इंजीनियर चैन का अपना हो गया काम, इंजीनियर चैन सौ फीट सौ लिंक। अब डिस्कस कर लेते हैं चैन सर्वे, जो इंस्ट्रूमेंट बेस्ड हैं कि किस टाइप के सर्वे अपने जो पहले पढ़े थे कि सर्वेइंग बेस्ड ऑन इंस्ट्रूमेंट, तो उनमें सबसे पहला आता है चैन सर्वे। एक टाइप से समझ लो कि सबसे सिंपलेस्ट सर्वे है या बहुत ही गरीब वाला सर्वे है। गरीब वाला मतलब आपके पास कोई पैसा नहीं है, आपके पास आपके हाथ में केवल एक चैन थमा दी गई है और कुछ नहीं है, मतलब कोई हाई लेवल के टूल नहीं है, जस्ट केवल एक मीटर, ये जो अपने गुंटर्स चैन वगैरह कुछ चैन है, इनमें से कोई एक चैन थमा दी गई है और आपको गवर्नमेंट ने बोल दिया कि जाओ जा कर के सर्वे करके आओ। तो आप क्या करोगे? तो आपके पास जस्ट केवल एक चैन है, तो आप उसी उसी चैन से ही पूरा काम करोगे, वो हो गया आपका चैन सर्वे। मतलब इसमें मेजर टूल आपका केवल चैन है। अब जैसे अपने पास ये पूरा एरिया है, इसको अगर आपको मेजर करना है तो चैन सर्वे से कैसे करोगे? क्योंकि अगर आप केवल इसकी चारों तरफ से मेजर करने के बाद आप अगर आ गए तो इसकी एंगल आपको मालूम नहीं है, तो पॉसिबिलिटी है कि आपके जो चैन सर्वे है वो गड़बड़ा जाए, आप एरिया ज़्यादा या कम मेजर कर लो। तो फिर आप क्या करोगे, इसमें सबसे पहले इसको पूरे एरिया में एक तो दो पॉइंट डिसाइड करोगे जो सबसे डिस्टेंस पे है, और सबसे पहले चैनिंग करोगे इस पे, इसको बोलते हैं अपन बेस लाइन। और फिर पूरे एरिया को आप छोटे-छोटे ट्रायंगल में डिवाइड करोगे। ये ट्रायंगल जो है, इनके ये ट्रायंगल का ये जो ट्रायंगल फॉर्मेशन होता है ये आपको नोन होता है, पता होता है। तो अगर ट्रायंगल मालूम है तो इस पूरे एरिया का जो एरिया है, मतलब इस पूरे ट्रायंगल का जो एरिया है वो इजीली मेजर किया जा सकता है, इजीली कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अगर आपको ये सभी ट्रायंगल का एरिया कैलकुलेट कर लिया, मतलब पूरा एरिया जो आपका कितना है वो एरिया मेजर किया जा सकता है। तो यहाँ चैन सर्वे का जो कॉन्सेप्ट है, जिस प्रिंसिपल पे चैन सर्वे बेस्ड होता है, वो होता है ट्रायंगुलेशन, मतलब पूरे एरिया को ट्रायंगल ट्रायंगल में डिवाइड करना। अब चैन सर्वे में सबसे पहले अपन को ये देखना होता है कि ये कहाँ पर किया जा सकता है, कहाँ नहीं। अब देखो यहाँ पर अपने ट्रायंगल फॉर्मेशन करेंगे पूरे एरिया को, तो ये पॉसिबिलिटी होनी चाहिए कि एरिया प्लान होता भी हम ये छोटे छोटे ट्रायंगल बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो अपने पास जो एरिया है वो प्लान होना चाहिए। दूसरा एरिया जो है वो छोटा होना चाहिए। आपको ऐसे अनड्यूलेटिंग एरिया दे दिया और बहुत बड़ा एरिया दे दिया तो वहाँ पर ट्रायंगल बनना पॉसिबल नहीं होते हैं। जैसे सपोज एग्जांपल अगर आप यहाँ पर ट्रायंगल बना रहे हो तो उसका एक हिस्सा यहाँ है, दूसरा यहाँ है, तीसरा यहाँ है, तो इसकी जो डिस्टेंस है उसे सीधा स्ट्रेट मेजर करना पॉसिबल आपके लिए नहीं हो पाता, क्योंकि ये चैनिंग करोगे वो नीचे घाटी में घुस के ही करोगे। तो बड़े एरिया है, अनड्यूलेटिंग एरिया है, यहाँ पर जो प्लान बन आपका ट्रायंगल बनेगा वो सही से नहीं हो पाता है। तो चैन सर्वे एक तो प्लान एरिया में होगा, दूसरा एरिया बहुत छोटा होना चाहिए। और ऐसा इसलिए क्योंकि जो आपके जो ट्रायंगल हैं वो ठीक बने। यहाँ पर जैसे आपके ट्रायंगल के तीन टाइप पढ़ोगे आप, एक आइडियल ट्रायंगल है, एक मतलब स्टैंडर्ड है और एक इल ट्रायंगल है। तो अगर आपका जो एंगल है, अगर आपके ट्रायंगल के सभी जो मीन्स एंगल है वो सभी 60 डिग्री के हैं तो वो आपके एक टाइप से आइडियल ट्रायंगल हो गया। अगर इसमें कोई भी ट्रायंगल अगर आपका 60 डिग्री का नहीं बन पा रहा तो हम उसे बोलते हैं इल ट्रायंगल। तो इस टाइप के जो ट्रायंगल है वो ठीक कंडीशन वाले बनना चाहिए, तो जिससे हमें कैलकुलेशन जो एरिया का वो आसान हो जाए। अब इसमें देखेंगे कुछ टर्मिनोलॉजी, जैसे कि जब अपन इस टाइप से चैन सर्वे करते हैं पूरे एरिया को, अकेले आपके पास चैन है और दो चार टूल और होते हैं सिंपल से, उनकी हेल्प से आप पूरे एरिया का जब ट्रायंगुलेशन किया जाता है, मतलब ट्रायंगल ट्रायंगल बनाए जाते हैं, तो कैसे करोगे? तो वही है कि एक पॉइंट है जो सबसे बड़ा डिस्टेंस पॉइंट है आपको इस एरिया में, जो सबसे दूर दूर पॉइंट है उनमें जो सबसे पहली एक बड़ी लाइन सिलेक्ट करते हैं उसे बोलते हैं बेस लाइन। फिर बेस लाइन के मान, बेस लाइन को बेस मान करके फिर ये डिफरेंट पॉइंट जो है वो इसी लाइन से मेजर किए जाते हैं कि ये डी पॉइंट से इसकी डिस्टेंस सपोज 120 मीटर है, इसी के बीच पे कोई पॉइंट बना दिया मिड पॉइंट, उससे इसे बी को पॉइंट मेजर कर दिया, इसी से कोई और पॉइंट मेजर कर दिया, तो इस टाइप से अपन मेजर करते रहते हैं पूरे एरिया को। अब क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि चैन में आपने जो एंगल मेजर किया है ये जिस पे आप इस सी पॉइंट की डिस्टेंस बता रहे हो, हो सकता है पॉसिबिलिटी कि इसका आपने तो एंगल मेजर किया है सिक्सटी डिग्री, बट पॉसिबल हो कि ये 59 डिग्री हो, क्योंकि आपके पास बहुत एंगल मेजरमेंट के एडवांस टूल तो है नहीं, तो गलती हो सकती है और ये गलती से आपके एरिया कैलकुलेशन में गड़बड़ हो सकती है। तो फिर आप क्या करते हो कि बीच में कुछ और लाइनें डालते हो जिन्हें बोलते हैं चेक लाइन। तो ये अगर आपका 60 डिग्री है ये मेजरमेंट और ये मेजरमेंट सही है तो इसकी, इस पॉइंट की और इस पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो वही होनी चाहिए जो टेक्निकल होना चाहिए। बट होता क्या है कि अगर आपने इसे यहाँ से एंगल मेजर किया, ये डिस्टेंस आपको, आपने नोन है या आपने डिस्टेंस मेजर कर ली, ये डिस्टेंस मेजर कर ली। अब जब इस डिस्टेंस को मेजर कर रहोगे तो जो एंगल है उसके हिसाब से जो डिस्टेंस आई और इसकी एग्जैक्ट डिस्टेंस आई वो दोनों सेम है, मतलब अपना सब कुछ सेम है। अगर नहीं है तो फिर अपन उसके हिसाब से डिग्री को एडजस्ट कर लेते हैं। तो इस टाइप की जो लाइन होती है इन्हें बोलते हैं अपन चेक लाइन। तो अब यहाँ पर ये जो स्टेशन है जैसे ए और डी है, कुछ जो कॉर्नर पे जो है बी सी ई, ये जो स्टेशन है इनको बोलते हैं अपन मेन स्टेशन। जो बड़े बड़े पिलर यहाँ पर क्या करेंगे, एक बार चेनिंग के बाद पहले तो स्टार्टिंग में रेंजिंग रॉड लगाई होगी, फिर उसे हटा के जो अपने खूंटे थे वुडन पैक्स थे उन्हें वहाँ पर लगा दिया जाएगा। फिर बीच बीच में जो स्टेशन बना है जैसे ए है, बी है, ये एफ है, इस टाइप को हम बोल देते हैं बीच वालों को सब्सिडरी स्टेशन। एक है बेस लाइन, दूसरी है चेक लाइन, तीसरा टर्म है वो है ऑफसेट। ऑफसेट में क्या होता है कि जैसे आप कहीं मेजरमेंट कर रहे थे, ये आपकी लाइन गई है, अब आपको ये तो मालूम है कि यहाँ पर ये जो बिल्डिंग है वो इस ट्रायंगल के अंदर है, लेकिन उसकी एक्चुअल में पोजीशन क्या है ये आपको नहीं मालूम, या ये बिल्डिंग का साइज कितना है, वो चीज़ें डिस्टेंस नहीं हो पा रही चैन में। तो क्या करोगे कि जब आपकी ये चैन सर्वे जो जा रही थी, आप यहाँ से एक ऑफसेट डालोगे, मतलब जो आपकी चैन इधर से इधर जा रही थी, आप यहाँ पर एक साइड में मेजरमेंट ले लोगे। चैनिंग तो आपकी ऐसी जा रही थी, यहाँ साइड में मेजरमेंट ले लोगे और ये देखोगे कि इसकी ये पॉइंट जो भी है आपका उसका यहाँ से क्या डिस्टेंस है, तो इसको हम बोलते हैं ऑफसेटिंग, ऑफसेटिंग या ऑफसेट। अब ऑफसेट के तरीके हो सकते हैं, जैसे आप चैनिंग करते तो जो तीन चार पाँच का तरीका है, या फिर एंगल के लिए कुछ अपने पास एंगल मेजरमेंट के टूल हो तो उनके थ्रू से हम ये एंगल जो है उसे 90 डिग्री ले लेते हैं। आपने तीन चार पाँच का जो ट्रायंगल का मालूम ही होगा, जैसे अगर ये तीन लिंक ले लो, ये चार लिंक ले लो, तो ये पाँच लिंक हो जाती है। मतलब तीन लिंक चार लिंक ले लो, ये पाँच लिंक ले लो, तो ये जो डिग्री है ये 90 डिग्री ही होगी। इस टाइप से मेजर करके अपन आसानी से ये एंगल 90 डिग्री बना लेते हैं ग्राउंड में, और ऑफसेटिंग करना आसान हो जाता है। तो यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया कि जो चैन सर्वे है वो उसका प्रिंसिपल क्या है, कैसे कर रहे हैं, उसकी जो रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है वो समझ में आ गया। उसके जो टूल है वो क्या होगा, एक तो अपने पास बेसिकली चैन है, दूसरा है वुडन पैग है, तीसरा जो एंगल के लिए है ऑफसेटिंग वगैरह जैसे कर रहे हो, या फिर आपकी जो चैन थी इसके बीच का जो एंगल मेजर करना है, ये छोटे मोटे एंगल है उसके लिए तो फिर अपनी चैन की कॉन्सेप्ट है अपने पास। जैसे तीन लिंक का बोला, तीन लिंक, जैसे ये तीन लिंक है, ये चार लिंक है और ये पांच लिंक है, तो इस टाइप से अपन ये 90 डिग्री बना लिया। ये 90 डिग्री है तो ये फिर उसके हिसाब से 45 45 हो गए। इस टाइप का जो है वो अपन निकाल लेते हैं वहाँ पर। लेकिन कई बार क्या है कि 90 डिग्री के लिए चैनिंग बार बार नहीं करोगे तो वहाँ पर इस टाइप से हम क्रॉस स्टाफ को यूज़ कर लेते हैं। इसे बोलते हैं हम ओपन क्रॉस स्टाफ। इसमें क्या है कि ये जैसे ये है, इसमें इधर होल होगा, यहाँ से देखने के लिए इधर होल होगा, तो ये दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री पे है, तो एक बार अगर हम इधर से देख लेंगे, एक बार इधर से देख लेंगे तो आसानी से अपन चला जाता है। क्रॉस स्टाफ को कई बार सही लगाने के लिए प्लम बॉब को यूज़ कर लेते हैं, जिससे ये बिल्कुल वर्टिकल कहीं खड़ा किया जा सके। जैसे कि अगर इसको देख लिया जाए कि ये जो मेजर कर रहा है, ये अपनी जो लाइन थी, तो ये यहाँ पर एक बार क्रॉस स्टाफ लगा के ये देखेगा इसमें से ऐसे, ये बिल्कुल सही जा, जा रहा है तो ठीक है, तो फिर वो देखेगा इधर से, जैसे यहाँ से इस रो में, तो ये पता पड़ा कि इस पॉइंट पे ये सही जा रहा है, मतलब ये लाइन पे सही है। अब ये जो ओपन क्रॉस स्टाफ है, इस टाइप के कुछ और भी क्रॉस स्टाफ होते हैं, जैसे फ्रेंच क्रॉस स्टाफ है या ये ग्लास है, लेंस, वो प्रिज्म क्रॉस स्टाफ वगैरह होते हैं, तो इस टाइप के और भी हैं, लेकिन जनरली कोई भी क्रॉस स्टाफ यूज किया और अपना काम हो जाता है। अब चैन सर्वे में इसके जो मेथड हैं कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें अपने यहाँ ऑब्जेक्टिव की नहीं है, एमसीक्यू में, आईएफएस में अपन को ये सारी चीज़ें करनी होती हैं। अब सर्वेंग के जैसे आप मेथड पढ़ोगे तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले जब भी अपन चैन सर्वे करने जाते हैं तो अपने पास एक नोटबुक होती है, उस एरिया में सीधे पहुँच जाते हैं, और वो ऐसा नहीं कि एरिया में गया और सीधे हाल ही मेजरमेंट करना शुरू कर दिया। सबसे पहले उस एरिया में जाएगा और वो ऑब्जर्व करेगा ऐसे ही कि भाई कहाँ पर क्या है, कौन सा ऑब्जेक्टिव शुरू है, हमें कहाँ कहाँ पर बेस जो अपने बेस स्टेशन है वो बनाना चाहिए और कौन सी अपन को मेन लाइन बनाना चाहिए। तो पहले एक वो दिमाग में आइडियल काम करता है और जो आइडियल उसके हिसाब से होता है उसके हिसाब से एक जो अपनी नोटबुक है उसमें एक मैप बना लेता है जिसे बोलते हैं इंडेक्स स्केच। ये टर्म का मतलब था अपने लिए। और फिर बाद में फिर मेजरमेंट वाले काम शुरू होते हैं। यहाँ पर एक टर्म जो था ऑफसेट का, वो आपको बता ही दिया गया था कि ऑफसेट मतलब जैसे आप सर्वे कर रहे थे, जैसे ये चैन यहाँ से बी जो आपका मेन स्टेशन था, ये यहाँ से बीच में ये सब्सिडरी स्टेशन है, आप ये मेजर करके जा रहे थे। अब यहाँ पर तालाब मिल रहा था, लेकिन अब तालाब की पोजीशन क्या है आप कैसे मालूम पड़ेगी, तो जब चैन आपकी यहाँ पर थी तो यहाँ से आप ये ऑफसेट डालोगे, इधर से ऑफसेट इधर डालोगे, इधर से ऑफसेट यहाँ डालोगे, तो आपको तालाब के बीच में एग्जैक्ट पोजीशन पता पड़ गई तीनों तीनों चैन की जो लाइन है उनसे। तो यहाँ ऑफसेट जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो परपेंडिकुलर है मतलब जो 90 डिग्री पे है, दूसरा है ऑब्लिक ऑफसेट। यहाँ पर इस टाइप का अपन ट्रायंगल करके किसी बिल्डिंग के कोई भी ऑब्जेक्ट है उसकी डिस्टेंस मेजर कर लेते हैं। अपना जो काम था इस सब्जेक्ट में, खासकर ये जो चैनिंग है, इसमें इसकी जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है उसी से काम है। आपको टर्मिनोलॉजी पकड़ना और अपना काम हो जाता है ऑब्जेक्टिव एग्जाम का।
यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि जो लेटरल मेजरमेंट जो है चैनिंग में जो अपन साइड में मेजरमेंट करते हैं, लेटरल मेजरमेंट करते हैं, उसे क्या बोलते हैं। जैसे चैनिंग अपन सीधी लाइन में कर रहे थे, इसमें जो साइड में मेजरमेंट कर लेते हैं इसे क्या बोलते हैं, तो वो अपना क्या है, ऑफसेटिंग। रेंजिंग का तो मतलब ये आप जो मेजरमेंट कर रहे थे सीधे लाइन में वो रेंजिंग ही कर रहे हो। लेवलिंग तो ऊंचाई नीचाई है। ये डिक्लिनेशन क्या है इसे पढ़ाएंगे कंपास सर्वे में। दूसरा क्वेश्चन है एरो, डीप एरो क्या होता है। अब डीप एरो तो नहीं मालूम, एरो का अपने पास मालूम है, उसी के हिसाब से क्वेश्चन करेंगे। ये अपना एरो रहा ये तो किसके लिए यूज करता है, measure along slope, chain survey, contour survey, measure by stepping method. तो अपन चैन सर्वे में से आराम से एरो को यूज करते हैं, क्योंकि चैन सर्वे में जब आगे वाला जो होता है सर्वेयर, वो आगे वाला वहाँ मार्किंग कर देता है और फिर पीछे वाला चैन की खड़ी जो है, जो ब्रास का हैंडल है, उसे फिर पीछे वाला उसी पॉइंट पर रखेगा, जिससे आगे वाला डिस्टेंस सही से मेजर कर पाए। तो जनरली अपन चैन सर्वे में से यूज करते हैं। हालांकि कंपास में भी चैन वगैरह यूज होगा, लेकिन चैन सर्वे में अपने पास हाथ में केवल चैन है और कोई ज़्यादा टूल है नहीं। अब अगला आएगा अपना कंपास सर्वे। इससे पहले हम चैन सर्वे कर रहे थे, हो सकता है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को थोड़ा रहम आ गया हो कि भाई एक अकेली चैन से सर्वेइंग कर रहा है पूरे एरिया का, तो बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि एरिया बड़ा है और हर एरिया में ट्रायंगल बना नहीं पा रहा है और बहुत ज़्यादा ट्रायंगल बनाने पड़ते हैं। तो इसलिए उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, हम आपको कंपास दे देते हैं। तो इसमें क्या होगा कि अपने पास खासकर जो एंगल मेजर करना है उसके लिए आपके पास अब आ गया कंपास। तो रहेगी चैन ही, डिस्टेंस के लिए तो अब उनके पास चैन ही है, लेकिन अब क्योंकि इसमें मेन टूल जो है जिस पर पूरा सर्वेइंग किया जा रहा है, वो जिसका इम्पोर्टेंस है वो कंपास है, इसलिए अपना जो सर्वे का नाम है वो आ गया अपना कंपास सर्वे। अब क्योंकि अब आपके पास एंगल मेजरमेंट का टूल आ गया, तो अब आपको ट्रायंगल बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप एक पॉइंट से सीधे दूसरे पॉइंट तक गए और इससे इसका मैग्नेटिक नॉर्थ जो है अपना कंपास, उससे ये बता देगा कि ये चेन का एंगल जो है वो क्या है, डिग्री क्या है। फिर इस पे पहुंच गए, इससे अगर आप इधर गए तो इस पॉइंट का आपने ये देख लिया कि इसका क्या एंगल है, और यहाँ पर आप एक बार बैक साइड में भी इसे देख लोगे कि इसका क्या एंगल है। ये एंगल मेजरमेंट है, ये एंगल मेजरमेंट है, आपको एक्चुअल में डिस्टेंस ये मालूम नहीं है। तो ये पूरा जितने भी एरिया में आप घूम करके आओगे, लास्ट पॉइंट की और इसके बीच की डिस्टेंस आप आसानी से निकाल सकते हो। और फिर इस पूरे एरिया का जो एंगल मालूम है तो इसका पूरा मैप बनाना बहुत आसान है आपके लिए, क्योंकि आपको जो मैप पे बनाओगे तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की क्या डायरेक्शन है, क्या एंगल है, अपन पेपर पे वो एंगल को मेजर करके ग्राफ इसे फिगर में बनाना आसान है। तो इसका जो प्रिंसिपल है वो क्या है, ट्रेवर्जिंग। ट्रेवर्जिंग मतलब आप एक टाइप से ट्रेवल करते हो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, आपको पूरा मैप जो है वो बना देता है। ये ट्रेवर्जिंग बिल्कुल वैसी कॉन्सेप्ट है जैसे आप अगर गूगल मैप का जो एक पुराना वो था एप्लीकेशन, उसमें आप एक अपने पास मोबाइल में वो गूगल मैप को एक्टिव कर दो और आप पूरे किसी भी सिटी में घूमते आओ, जब आप घूम के आओगे तो वो जो मैप है वो पूरा बता देगा कि आप इस पॉइंट से गए थे और यहाँ से ऐसे ऐसे घूमते हुए आप इस पॉइंट पर वापस आ गए हैं, आपकी टोटल डिस्टेंस कितनी हुई और आपने ये जो एरिया है वो कितना एरिया कवर किया है। तो क्योंकि जो सेम है वही ट्रेवर ट्रेवर्जिंग का कॉन्सेप्ट है, उसी पर बेस्ड है ये। हालांकि ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अभी भी यूज़ करता है, जो उनके कुछ एप्लीकेशन है उसके थ्रू, जिसमें अपना जीपीएस ने यूज़ करके भुवन जो सैटेलाइट है सिस्टम है, जीपीएस के जैसे ही है इंडियन का गूगल मैप की तरह का है, तो भुवन को यूज़ करते हैं। अब ट्रेवर्जिंग जो है उसके दो टाइप हो सकते हैं, या तो क्लोज ट्रेवर्जिंग, जब आप स्टार्टिंग जिस पॉइंट से गए थे उसी पॉइंट पर वापस आ गए, या ओपन ट्रेवर्जिंग जहाँ पर आप गए थे उस पर कभी वापस नहीं आते हैं। तो अब इसमें होगा क्या, आप ए पॉइंट से जब बी पे गए थे अगर क्लोज है तो आप ये बीच की डिस्टेंस तो चैन से मेजर करोगे, बस ये है कि यहाँ एंगल कंपास से किया, इसके बाद फिर आप फ्री हो। तो अब यहाँ पर हो क्या कि आप फ्री हो, आपको यहाँ ट्रायंगल बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है वो कंपास का है। तो अपना है कंपास सर्वे। कंपास सर्वे में जो अपने लिए इम्पोर्टेंस है वो है, सबसे पहले तो इसके टाइप देख लेते हैं कि कंपास कितने टाइप के होते हैं। यहाँ अपन बहुत सारे और भी हो सकते हैं, लेकिन अपने लिए यहाँ चार इम्पोर्टेंट हैं। एक है प्रिज्मेटिक कंपास। प्रिज्मेटिक कंपास, हाँ इसमें प्रिज्म तो दिख नहीं रहा है। प्रिज्मेटिक कंपास में एक्चुअल में यहाँ प्रिज्म लगा होता है। अब यहाँ दिख तो नहीं रहा, लेकिन यहाँ प्रिज्म होना चाहिए इसमें। सो, उसमें इस साइड में लगा होता है प्रिज्म, यहाँ शायद कुछ गायब चल रहा है, यहाँ पर थोड़ा इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है जिसमें प्रिज्म लगा होता है। तो इसमें क्या है कि हम प्रिज्म के थ्रू ये जो वायर है यहाँ से सीधा देखते हैं। तो इस टाइप से आपने एक बार इस साइड में देख लिया, फिर इसको अपना जो इसे घुमा करके इस साइड देख लिया, तो आप इसका एंगल जो है वो नॉर्थ से मेजर किया जा सकता है। तो एक रहा अपने पास प्रिज्मेटिक कंपास, दूसरा होता है सर्वेयर कंपास। ज़्यादातर जो लोग हैं वो सर्वेयर कंपास को ही यूज करते हैं। इसके फिर अपने एडवांटेज डिसएडवांटेज है वो दोनों ही चीज़ों को देखेंगे कि क्या है इनके बीच का डिफरेंस। तीसरा है अपना पॉकेट कंपास, जो आपने जैक स्पैरो के तो देखा ही होगा। और फोर्थ जो है उसे बोलते हैं स्ट्रॉट कंपास। ये जो स्ट्रॉट कंपास है एक्चुअली इसमें जीरो से लेके पाँच डिग्री तक का ही मेजरमेंट करना होता है, बहुत ही कम, इतनी ज़्यादा लंबे चौड़े एंगल की ज़रूरत हमें पड़ती नहीं है इसमें। तो ये स्ट्रॉट है, इसे प्लेन टेबल सर्वे जो कर देंगे उसमें देखेंगे इसे। यहाँ पर अपना पूरा जो डिस्कशन चलेगा वो चलेगा प्रिज्मेटिक कंपास और सर्वेयर कंपास के बीच में। इनमें एक एक करके देखेंगे तो सबसे पहले देखेंगे प्रिज्मेटिक कंपास। इसे प्रिज्मेटिक क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस कंपास में यहाँ लगा होता है प्रिज्म, यहाँ पर लगा होते हैं दो गिलास, एक रेड है, एक, एक ये है ग्रीन टाइप का है, जैसे इसमें है ये प्रिज्म लगा हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर ये जो अपने गिलास लगे हुए हैं रेड और ब्लू कलर के।
इसमें क्या है कि यहाँ एक वायर है, पुराने ज़माने में जो घोड़े का बाल था उसे ही लगाते थे पूंछ वाला, लेकिन आजकल यहाँ वायर यूज कर देते हैं और यहाँ से सीधा इसे देखा जाता है। देखने के लिए यहाँ पर इस टाइप का लगा हुआ है कि ये करते क्या है कि एक बार यहाँ पर इसे लगा ट्राइपॉड पे, जैसे ये पॉइंट है बी पे पहुँच गया है अगर पॉइंट, तो एक बार वो यहाँ पर नॉर्थ से घुमा के इधर देखेगा, दूसरा ये इधर देखेगा, तो ये अपना बीच का एंगल है वो आसानी से कैलकुलेट हो गया, नॉर्थ से निकल निकल आता है। तो यहाँ जो अपना प्रिज्मेटिक कंपास है उसमें सबसे पहला ध्यान देना है वो है प्रिज्म यूज किया जाता है। दूसरा रिमेनिंग चीज़ें तो ऐसी है कि यहाँ पर बीच में निडल होती है, अब इसे आप ध्यान से देखो, यहाँ पर एक मोटी स्ट्रिप है, यहाँ पर एक जो अपनी जो ये रिंग है वो पूरी रिंग इसी के साथ निडल से जुड़ी हुई है, मैग्नेटिक निडल के साथ रिंग जुड़ी हुई है, पहली बात। सो इसमें जो घूमेगा ये पूरा का पूरा बेल्ट ही घूमता है, ये इम्पोर्टेंट है अपने लिए। दूसरा, इसमें ये जो इस पे मेजरमेंट होता है, यानी कि ये जो डिग्री लिखी होगी वो कैसे शुरू होगी, वो जैसे नॉर्थ है, नॉर्थ पे लिखी होगी यहाँ पर 360 डिग्री ऑब्लिक करके 0 डिग्री, और फिर ये एक साइड से शुरू हो जाएगा, ये रहा अपना 90 तक जाएगी गिनती, 90 से 180 तक जाएगी, फिर ये 270 तक जाएगी और 270 से 360। तो सबसे पहली बात प्रिज्मेटिक कंपास में कि जो ग्रेजु-, ग्रेजुएटेड जो रिंग है, मतलब जो रिंग है जिस पे ये सब मार्किंग लिखी हुई है, वो एक तो ये रिंग जो है वो निडल के साथ जुड़ी होती है और पूरी की पूरी रिंग घूमती है। सेकंड थिंग, इसमें जो मार्किंग है वो 0 से लेकर 360 तक होती है। इसका मतलब यह है कि जब इसमें मेजरमेंट किया जाता है इस टाइप के में, तो हमेशा नॉर्थ से ही मेजर किया जाता है। ये जो सपोज ये वाला पॉइंट है, तो ये अगर यहाँ पर मेजर करेगा, मैं डी को ले लेता हूँ, तो ये नॉर्थ से मेजर करेगा कि ये ई क्या एंगल है, सपोज ई का बन रहा है यहाँ पर 100 डिग्री, और यहाँ पर अगर इसका निकालना होगा तो वो इससे सीधा ऐसा मेजर करेगा, ना कि ये यहाँ से कुछ कर ले, ये सीधा एक ही डायरेक्शन में करेगा। और इसका मान के चलो निकल आया ये 270 डिग्री, जो भी निकला वाट एवर, तो ये फिर निकाल लेगा कि 270 में से हटा 100 का हटा दो, तो ये अपना जो एंगल है ये आ जाएगा 170। तो इस टाइप से इसके पास केवल एक ही होता है, इसे बोलते हैं होल सर्कल बेयरिंग, मतलब इसमें पूरे सर्कल को काउंट किया जाता है, इसमें कोई छोटा पार्ट नहीं आता। आगे आएगा होल सर्कल और रिड्यूस बेयरिंग है, उसे आगे डिस्कस करेंगे। तो ये जो अपना था ये कौन सा था, ये है प्रिज्मेटिक कंपास, तो इस बात को ध्यान रखा जाए। दूसरा जो अपना आता है ये है सर्वेयर कंपास। सर्वेयर कंपास के साथ क्या है कि इसमें प्रिज्म की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे यहाँ पर आपको कोई प्रिज्म नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पर एक नीडल इधर है जिसमें थोड़े आई हॉल होंगे, छोटे से हॉल होंगे जिससे हम देखते हैं, और यहाँ पर फिर अपनी दूसरी होगी जिसमें यहाँ पर एक वायर लगा होगा।
सर्वेयर कंपास के साथ ये कि जो यहाँ पर रिंग होती है वो निडल के साथ जुड़ी नहीं है, रिंग बिल्कुल साइड में अटैच है। सेकंड थिंग, ये जो रिंग है वो हमेशा 90 डिग्री तक जाती है। जैसे यहाँ पर नॉर्थ है, यहाँ पर एन लिखा है, साउथ होगा तो यहाँ पर एस लिखा हुआ है। और फिर यहाँ से ये 10 डिग्री से 20 से जाएगी और ये 90 तक जाएगी टॉप में। 90 के बाद फिर ये घटने लगेगी अस्सी सत्तर। और वैसे ही केस ये होगी। तो इसमें जो मैक्सिमम जो एंगल मेजर किया जा सकता है वो 90 तक किया जा सकता है, इसके बाद फिर घट जाता है। तो इससे करते क्या है हम एक्चुअल में, ये जो सर्वेयर कंपास है कि जब आप ए पॉइंट से बी पे गए थे, बी से सी गए थे, तो जब बी से मेजर कर रहे थे आप, तो जैसे यहाँ पर आप एंगल मेजर करोगे तो इसे आप जब यहाँ से करोगे तो ये अब ये मान के चलो आपका आ रहा था हंड्रेड डिग्री, तो आप इसे यहाँ से ना करके आप सीधा ये मेजर कर लोगे कि अच्छा ये कितना आ रहा आपका 180 होता है, ये आपका 80 डिग्री है। तो जो अपना सबसे छोटी से छोटी डिजिट जो आती है वो यहाँ इससे आ जाती है। और फिर इसको भी जब मेजर करोगे तो ऐसी पूरी ना करके आप सीधे यहाँ से डायरेक्ट कर लोगे। तो ये अपने सर्वेयर कंपास के साथ बेनिफिट होते हैं कि उसमें डाटा जो है वो कैलकुलेशन बहुत छोटी छोटी कैलकुलेशन आ जाती है। तो एक होगा अपने पास प्रिज्मेटिक कंपास, दूसरा हो गया सर्वेयर कंपास। अब यहाँ पर कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और इस पर क्वेश्चन आएंगे। इनमें पहला जो टर्म है वो है बेयरिंग। देखो अपने घरों में भी मोटर है, अपने सभी कुछ है, उनमें बेयरिंग यूज करती है। मुझे ये चीज़ें याद नहीं होती थी, तो बेयरिंग का मतलब अपने पास ये है, ये क्या करती है, घूमने का काम करती है। बस बिल्कुल आपको ये घूमना समझ में आ गया तो अपना वो मुद्दा समझ में आ गया। अपने पास क्या होता है, ऊपर है अपना नॉर्थ, नीचे है साउथ। तो जो मैग्नेट लगाएंगे उसका ऊपर रहेगा साउथ और जो होगा इधर नॉर्थ। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा कि आप सपोज आपकी जो अर्थ है उसका मैग्नेटिक मतलब जो नॉर्थ जो है, अर्थ का जो जियोग्राफिकल नॉर्थ है वो ये है, यानी कि मैग्नेटिक नॉर्थ है वो इधर है। आप यहाँ पर कंपास लेके आ गए और कंपास में आपकी जो निडल है, जो आपका एरिया है, आपका एरिया जो है यहाँ पर आपने कर लिया है। अब यहाँ पर जैसे आपका जो मैग्नेटिक नॉर्थ होगा इधर और आपके कंपास की निडल कहीं और, जो मतलब आप जिस टाइप के मेजर कर रहे हो, तो यहाँ पर जो एंगल करना जाता है, यानी कि अपने कंपास की जो लाइन है, ये पॉइंट से आप यहाँ तक की चैनिंग को मेजर कर रहे हो, तो अब आप इसे चैनिंग नॉर्थ साउथ को देख के तो करोगे नहीं। तो आपने जब यहाँ पर इस टाइप से चैनिंग की और यहाँ पर आपकी नॉर्थ इस डायरेक्शन में है, तो आप ये जो एंगल मेजर कर रहे हो, ये आप इसकी नॉर्थ से आप देख रहे हो, तो इसे हम बोलते हैं, जो एंगल है इसे बोलते हैं मैग्नेटिक बियरिंग। मतलब आप नॉर्थ से कितना मूव कर रहे हो, कितना घुमा रहे हो। निडल तो नॉर्थ में ही रहेगा, लेकिन आपका जो कंपास मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में जिस साइड को आप एंगल वो एंगल मेजर करना है, तो वो बेयरिंग टर्म यूज किया जाता है।
यहाँ पर बेयरिंग के चार इंपॉर्टेंट टर्म है। एक है होल सर्कल बेयरिंग और दूसरा है reduce bearing. Whole circle bearing का मतलब क्या हुआ, जैसे मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर आप एक पॉइंट की जो है हमेशा नॉर्थ से ही लेते हो। जो अपना प्रिज्मेटिक कंपास है उसमें जो एंगल मेजर किया जाता था वो केवल नॉर्थ से किया जाता था और एक ही डायरेक्शन में। जैसे अगर इस पॉइंट से ई को करना है एंगल तो आप सीधा यहाँ पर साठ डिग्री मेजर करोगे, ई को करना है तो यहाँ पर 90 डिग्री करोगे, बी का मेजर करना है तो आप यहाँ से नॉर्थ से करोगे, सी का करना है तो यहाँ से फिर ऐसे मेजर करोगे, और इवन अगर डी का भी करना हो तो आप पूरा यहाँ से लेकर के राउंड लेके जाओगे और यहाँ तक लेके आओगे, तभी आप ये डी का मेजर करोगे, जैसे यहाँ पर भी है। तो इसे बोलते हैं होल सर्कल। मतलब आप इसमें भले ये सिर्फ एक कोई ये पॉइंट यहाँ क्यों ना हो, लेकिन आपको पूरा सर्कल राउंड काट के उस पर पहुँचना पड़ता है। इससे आपकी जो डाटा है वो काफ़ी बढ़ा जाता है। इसमें आप पूरे सर्कल को काउंट करते हो, इसलिए बोलते हैं इसे होल सर्कल बियरिंग। यहाँ पर भी वही बताया गया कि जैसे यहाँ पर तो आप 80 करोगे नॉर्थ से, लेकिन अगर बैक सर्कल जब बैक बियरिंग करते हैं तो उसमें भी आपको पूरा 360 यहीं से करना होता है, अपन ये वाली मेजर नहीं कर सकते। ये रहा होल सर्कल बेयरिंग। कैसे करते थे अपन प्रिज्मेटिक कंपास से। दूसरा आता था सर्वेयर कंपास में पढ़ा था, दूसरा था अपना रिड्यूस बेयरिंग। इसमें क्या है कि अपन पूरे सर्कल वाला मेजरमेंट के पछड़े में नहीं पढ़ते हैं। इसमें यह है कि अगर आपको ए से लेना है तो आप यहाँ से 60 पड़ता है, यहाँ से या तो नॉर्थ से मेजर करते हैं या साउथ से करते हैं। तो यहाँ से साउथ से अगर अपन करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा अपन को लंबा पड़ जाएगा, 120 पड़ जाएगा, तो यहाँ से सिंपल सा है 60 डिग्री है, काम हो गया। दूसरा अगर बी का करना है तो ये यहाँ से ये मेजर नहीं करते हैं, सीधा यहाँ से शॉर्ट वाला ले लेते हैं 40, सी वाला है तो उसे सीधा साउथ से ले लेंगे। मतलब कोई भी एंगल है वो नॉर्थ से पास में या साउथ से पास में, जिसके पास में है उससे निकाल लेते हैं। तो रिड्यूस बेयरिंग में हम जो एंगल मेजरमेंट करते हैं वो नॉर्थ से भी कर लेते हैं और साउथ से भी, जबकि होल सर्कल बेयरिंग में केवल नॉर्थ से करते हैं। ये दोनों के बीच में एक मेजर डिफरेंस हो गया इनके बीच में। एक टर्म और आ जाता है इनके बीच में, ये इन चीज़ों को देख ही लोगे आप। एक टर्म और आता है वो है फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग। कई बार इनके बीच का डिफरेंस पूछ लिया जाता है कि इनके बीच में क्या होता है। देखो जब आप ए पॉइंट थे, आप उससे मेजरमेंट करने गए बी पे, बी से गए सी पे, सी से गए आगे डी पे, आप सही मेजर कर रहे हो। इसके लिए ज़रूरी है कि जब आप आगे पे जाओ तो आप एक बार पीछे भी देख लो कि आप पीछे कितने हो। जैसे आपने ए पॉइंट पे थे और आपने यहाँ पर डाटा ले लिया कि आप नॉर्थ से थीटा एंगल पे आप इधर मूव कर रहे हैं, ठीक है, आप बी पे पहुँच गए। बी से आपने फिर आगे लिया कि आप किसी पर्टिकुलर थीटा टू एंगल से आप आगे चले गए, लेकिन एक बार हम यहाँ से पीछे का भी एंगल मेजर कर लेते हैं जिससे ये कंफर्म हो जाए कि अगर ये वाला एंगल ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों को मिला के अपना जो है वो उनके बीच का जो डिफरेंस है वो अगर 180 डिग्री आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि ये एंगल नॉर्थ वाला सही मेजर किया गया और ये भी सही एंगल मेजर किया गया। क्योंकि होता क्या है कि जगह का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसमें थोड़ा वेरिएशन होता है, तो कई बार मेजरमेंट में गड़बड़ियाँ हो जाती हैं। अगर गड़बड़ियों को चेक नहीं किया गया, चेक बैलेंस नहीं किया गया, तो पता पड़ता है कि पूरा एरिया ही अपना डिस्टॉर्ट हो गया, जो मैप है वो सही नहीं बना, तो पूरी मेहनत बर्बाद। तो इसलिए इन्हें वापस एक बार पीछे मेजर करके मेजर कर लिया जाता है। अब ये फोर बेयरिंग बैक बेयरिंग कुछ बहुत नहीं है। एक बार यहाँ पर कंपास जब शुरुआत करते हैं तो कंपास से आगे की साइड देखना, उसे बोलते हैं फोर बेयरिंग। और कंपास पे जैसे बी पे होंगे तो बी में भी अपन आगे की साइड देखेंगे, उसे फोर बेयरिंग बोलेंगे। और बी पॉइंट पे ही अगर एक बार अपन वापस पीछे की साइड देख लेंगे, कहाँ काम कर रहा है ये, हम्म। इसमें आगे की साइड देख लेंगे तो इसे बोलेंगे फोर बेयरिंग, और अगर इसी पे पीछे की साइड एक बार देख लेंगे तो इसे बोलेंगे बैक बेयरिंग। वैसे ही अगर अपन इस पॉइंट पे हैं, इससे भी आगे देखा तो फोर बेयरिंग और पीछे देख लिया तो बैक बेयरिंग। और मेन मुद्दा है दोनों के बीच का जो एंगल आया का जो डिफरेंस आएगा वो 180 डिग्री आएगा। कैसे आएगा उसे सिंपल सी बात है। जैसे ये पॉइंट था, ये पॉइंट था ए अपना, कलर नहीं आ रहा है, ये पॉइंट है ए। सपोज आप ए से यहाँ पर मेजर करके इधर से कहीं से लंबे चले से आ रहे होगे आप यहाँ से, ये पॉइंट का आपने जो एंगल मेजर किया ये आया आपका 45 डिग्री। अब आप यहाँ पर आए, आप इधर कहीं भी जा रहे हैं, अगर आप यहाँ से बैक लोगे तो ये बैक अपना कितना आएगा, ये 180 तो ये होगा, और क्योंकि ये 45 है तो ये वाला भी 45 होगा, तो ये भी 45 ये रहा और 180 ये रहा। तो यहाँ पर अगर 45 में से ये गार्ड हो गए तो ये क्रॉस हो जाएगा, तो अपने पास नेट जो डिफरेंस है वो 180 बच जाएगा। ये इसलिए बोल रहा हूँ बार बार क्योंकि इस पर कई बार क्वेश्चन आया है। एक क्वेश्चन में यहाँ पर डाल दिया गया कि बैक बेयरिंग और फोर बेयरिंग के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना आता है। तो यहाँ पर आपको दो बेसिक टर्म याद हुए, एक तो फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग, दूसरा जो क्वेश्चन था अपना होल सर्कल बेयरिंग और रिड्यूस बेयरिंग। अब जो अपने क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं मैग्नेट्स हैं। मैग्नेट में दो टर्म होते हैं, एक होता है डिक्लिनेशन और दूसरा होता है इंक्लिनेशन। देखो ये रहा अपना अर्थ, अब ये आपकी जो अर्थ का है नॉर्थ, ठीक है, ये तो राइट में नॉर्थ है, लेकिन आपको पता है कि जो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है वो वहाँ नहीं है। अपना जो नॉर्थ है, ज्योग्राफिकल नॉर्थ है, वहाँ नहीं है। मैग्नेटिक नॉर्थ है कनाडा के जो मीन्स कुछ आइलैंड वगैरह है, ऊपर के बियर वगैरह आइलैंड जो है, उस टाइप पे है, विक्टोरिया आइलैंड के आसपास है। तो ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ है वो थोड़ा हटके है। तो आपका जो कंपास भी बताएगा उसका जो कंपास तो मैग्नेटिक नॉर्थ की तरफ ही नॉर्थ बताएगा, तो आपका एक्चुअल जो नॉर्थ है वो मैग्नेटिक नॉर्थ से थोड़ा हटके होगा। तो ये जो एंगल होता है ये आपको हमेशा काउंट करना होता है, जिससे आप उसके ट्रू जो मैप है वो ट्रू मैप बना पाओ। तो ये चीज़ें जो होती हैं, ये कितना एंगल जो है आपका मैग्नेटिक नॉर्थ से, आपका जो ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ कितना झुका हुआ है, इस चीज़ को बोला जाता है डीक्लिनेशन। डिक्लिनेशन, इसमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, ये डिक्लिनेशन मतलब डी हो गया, डिस्प्लेस हो गया, इससे याद रखो डी फोर डिस्प्लेस मतलब कितना उससे हटा हुआ है, इसे बोलेंगे डिक्लिनेशन। दूसरा टर्म होता है इंक्लिनेशन। इंक्लिनेशन क्या होगा, आपके पास दो कंडीशन ले लो, ये है आपका अर्थ, आप हो इक्वेटर पे, तो इक्वेटर पे जो मैग्नेटिक जो वेव्स निकल रही होंगी मैग्नेट, वो यहाँ से इस टाइप की सीधी होंगी। तो आपकी जो मैग्नेटिक निडल अगर यहाँ होगी वो बिल्कुल इसी प्लेन में रहेगी, क्योंकि उसको मैग्नेटिक जो वेव्स हैं यानी कि तरंगें जो हैं वो इसी एंगल पे मिल रही हैं और इस एंगल पे चली जा रही हैं। लेकिन अगर अपनी ये इसी मैग्नेट को आप अगर पोलर रीजन पर लेके जाओगे तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा, इसे इसे यहाँ बनाते हैं, पोलर रीजन पर पोल के ऊपर ये निडल जो मैग्नेटिक फील्ड आ रहा होगा वो सीधा ऊपर से नीचे की तरफ घुस रहा होगा ऐसा। तो यहाँ पर जो निडल है वो आपकी इस टाइप की तो पॉसिबल है नहीं, तो यहाँ पर आपकी निडल है वो थोड़ी ऐसी खड़ी सी होगी, वो साउथ ऊपर को दिखाएगी, नॉर्थ नीचे को दिखाएगी। तो ये जो है निडल, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस से कितनी इंक्लिन है, कितनी झुकी हुई है, आई कितनी है, इसे बोलते हैं इंक्लिनेशन। ये जनरली इक्वेटर पे तो ये इंक्लिनेशन इसका जीरो होता है, लेकिन जैसे जैसे पोल की तरफ बढ़ते जाएंगे इसका इंक्लिनेशन बढ़ता जाएगा। तो यहाँ मैग्नेटिक जो निडल है उसके साथ दो टर्म होते हैं, एक है डिक्लिनेशन मतलब डिस्प्लेस, दूसरा इंक्लिनेशन मतलब इन है, ज़मीन की तरफ कितना इन है मतलब कितनी झुकी हुई है, इंक्लिनेशन। इस पर क्वेश्चन देख लेते हैं। The angle form between magnetic north and true north in compass is refers to, इसको क्या बोलेंगे अपन, इसे बोलते हैं मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। एक दूसरा टर्म है which of the wrong match, यहाँ पर एक था पैसोमीटर अपन देख चुके थे उसमें, यहाँ पर आपको आएगा प्रिज्मेटिक कंपास। इससे प्रिज्मेटिक कंपास से होल सर्कल बेयरिंग करते हैं तो सही है, प्रिज्मेटिक कंपास से होल करते हैं, लेकिन अगर यहाँ पर सर्वेयर कंपास दिया गया होता तो वहाँ पर होल सर्कल नहीं करते, उससे अपन करते हैं reduce bearing, whole circle bearing नहीं करते हैं। तो ये वाला भी पॉइंट अपना सही है और दूसरा यही है। अब आगे के दो धीरे धीरे आगे करेंगे। अब इसमें अगला आएगा प्लान टेबल सर्वे। बस कंडीशन वही कि पहले आप कर रहे थे चैन सर्वे, आप पे थोड़ा डिपार्टमेंट ने रहम कर दिया तो आपको कंपास भी दे दिया, तो अब आपका हो गया कंपास सर्वे। लेकिन चैन सर्वे और कंपास सर्वे में जो पहला था और जो दूसरा था, इसके साथ दिक्कत ये थी कि आप सबसे पहले तो करते थे ग्राउंड पे जाके सर्वेइंग का काम।
फिर डाटा जो है आपकी जो नोटबुक थी, जो फील्ड बुक थी, उसमें आप अपना डाटा लिखते थे और इसके बाद ऑफिस में बाद में आ करके आप अपना जो डाटा है उसको उसके बेस पे अपना मैप बनाते थे। लेकिन इसमें होता क्या था कि जब आप डाटा यहाँ पर लिखते तो कई बार डाटा में गड़बड़ी होती थी, खासकर छोटी-छोटी कैलकुलेशन वाली। उसने आपको बोला सिक्स, आपने सुना फाइव और नोटबुक में लिख दिया फाइव। फिर कई बार इधर गलती हो गई, कभी एंगल की मेजरमेंट हो गई, तो इस टाइप के जो एरर्स थे, तो एक तो आपको काम दो बार करना पड़ता था, एक बार फील्ड वर्क और दूसरी बार उसका मैप बनाने का काम। दूसरा जो एरर वगैरह थी वो चीज़ें हाली पता नहीं पड़ पाती थी, इससे अपना डाटा जो पूरा मैप है उसमें गड़बड़ियाँ आ जाती थी। तो उसका एक इम्प्रोवाइज्ड फॉर्म है, वो है अपना प्लान टेबल सर्वे। इसमें क्या करेंगे, एक टेबल होती है जिस पे अपन पेपर लगा देते हैं, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि जो पॉइंट है, जैसे आपके पास पॉइंट ए था, फिर बी गए, फिर सी गए, फिर डी गए, इसमें क्या करते हैं कि नॉर्थ के साथ एक फिक्स एंगल पर टेबल यहाँ पर सेट कर ली जाती है। आपका जो पॉइंट है वो यहाँ पर एक you fork होती है, जैसे ये आपके पास पेपर है, यहाँ पर आपने एक पिन लगा दी, जो अपना छोटी सी निडल होती है इस टाइप की, वो पिन को यहाँ लगा दिया और you fork से आपने यहाँ नीचे लेके आओगे और नीचे प्लम बॉब से ज़मीन पे मार्किंग कर दी और वहाँ एक खूंटा यानी कि वुडन पैक लगा दिया। अब इसके बाद आगे आप क्या करोगे कि यहाँ से इसे बोलते हैं एलिडेड। क्या? एलिडेड। तो एलिडेड से इसमें जो है एक साइड से इधर से देखते हो और ये इधर का पॉइंट होता है। तो एलिडेड से जैसे आप ए है, इससे बी पॉइंट जो है, बी पॉइंट पर अपना वो रेंजिंग रॉड लगी होगी, तो यहाँ से आप एलिडेड की मदद से यहाँ देखते हो इससे, और जैसे यहाँ से आपने इस साइड, जैसे इस साइड का आपका वो बी पॉइंट है, तो आप यहाँ से इसके किनारे देखोगे और यहाँ पर जैसे कि चैन से मेजर करोगे, आपने एक आइडिया बना रखा है स्केल का कि 100 मीटर अगर आप 200 मीटर अगर आपका ज़मीन पे है तो आप मैप पे 2 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करोगे। तो आप यहाँ से ये मेजर करोगे बी का, और अगर सपोज ये आपका 200 मीटर है तो आप यहाँ पर 2 सेंटीमीटर की लाइन इसके पैरेलल ड्रॉ कर दोगे। ये निडल लगी थी तो यहाँ से ये यहाँ 2 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर दोगे। फिर क्या करोगे, इस पूरे सिस्टम को टेबल को उठा के लेके जाओगे बी पॉइंट पे, और फिर बी पॉइंट पे भी सी को देखोगे और एलिडेड से इसको फिर मेजर कर लोगे। इसको बिल्कुल नॉर्थ में किया जाता है। इसके लिए अपना यहाँ पर ट्रॉट जो कंपास था उसे यूज किया जाता है, जिससे अपनी टेबल की जो पोजीशन है वो किसी भी अलग-अलग प्लेस पे भी जाने के बाद भी इसकी पोजीशन जो है वो बिल्कुल एग्जैक्टली एक ही जैसी रहे। तो यहाँ पर क्या होता है, प्लान टेबल जो है आपकी वो यहाँ से यहाँ जाएगी, यहाँ से यहाँ भागेगी, फिर यहाँ से यहाँ जाएगी। ये उसका एक मेथड है प्लान टेबल सर्वे के। इसके चार मेथड होते हैं।
अब यहाँ पर आपको क्या याद करना है, एक तो जो टूल यूज करने होते हैं, जैसे कि आपके पास प्लेन टेबल है, या आपके पास पेपर है, या आपके पास एलिडेड है, यहाँ पर एक होगा you fork होगा, प्लम बॉब होगा। तो एक तो हमें याद रखना है इसमें कौन-कौन से टूल यूज किए जाते हैं। दूसरा होता है कि ये जो प्लान टेबल है उसका कॉन्सेप्ट क्या है, यानी कि प्रिंसिपल क्या है। और तीसरा होता है इसके प्लान टेबल जो सर्वे है उसके क्या मेथड है। तो इसके चार मेथड होते हैं। चारों मेथड को क्योंकि यहाँ पर समझाना एक्चुअल में पॉसिबल नहीं हो पाता उन चीज़ों को बेहतर तरीके से, यहाँ पर चार लिंक दी गई हैं, आप इन पर क्लिक करके इनके चारों के वीडियो देखेंगे और चारों मेथड आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। प्रिंसिपल क्या होता है, पैरेललिज्म। ये प्रिंसिपल पे याद रखो। सबसे पहला अपना आया था चेन सर्वे, इसका क्या था, इसका प्रिंसिपल था ट्रायंगुलेशन, ट्रायंगुलेशन। दूसरा था कंपास सर्वे, इसका था ट्रेवर्जिंग। और अब अपना आया प्लेन टेबल, इसका है पैरेललिज्म। पैरेललिज्म क्यों? क्योंकि जो ज़मीन पे जैसे जैसे आप ए से बी पे गए, बी से सी पे गए, ए से बी पे गए, बी से सी पे गए, सी से अगर डी पे गए, तो आप प्लेन टेबल को भी वैसे ही मूव करा रहे हो। इस पर भी आपका जो है, जब आप ए पे रखोगे तो ये आपका ऐसा बी पे गया, बी पे फिर सी पे, सी पे डी पे, तो जैसा आपका ज़मीन पे है वैसे ही इस पे मैप ड्रॉ होता है, इसलिए ये उसके पैरेलल चलता है, इसलिए इसे बोलते हैं पैरेललिज्म। इसके चारों वीडियो देख लोगे। दो बातें और याद रखनी है, इसमें प्लान टेबल में कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, इशू आते हैं। इसमें एक आता है टू पॉइंट प्रॉब्लम और दूसरी आती है थ्री पॉइंट प्रॉब्लम। इन पे आपको कैसे सॉल्व करना है टू पॉइंट थ्री पॉइंट, ये अपने यहाँ पर कोई मुद्दा नहीं है अपने लिए, उसके लिए आईएफएस जो करना है वो लोग ध्यान देंगे उसमें। यहाँ पर आपको केवल इतना याद रखना है कि टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम है वो प्लान टेबल सर्वे से लिंक है, यानी कि प्लान टेबल सर्वे में वो टू पॉइंट और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम वाले जो इशू हैं वो आते हैं। अब इसके कुछ एडवांटेज क्या है प्लान टेबल के, तो पहला तो मैंने ये बोला कि पहला जो अपना चैन सर्वे था या कंपास सर्वे था उसमें बहुत सारे एंगल मेजरमेंट की चीज़ें करनी पड़ती थी और कई बार एंगल अगर गड़बड़ आ गया तो आपका पूरा मैप ही गड़बड़ आ जाता था। यहाँ आपको एंगल मेजरमेंट का कोई काम ही नहीं है, आप सीधा वो पोल रखते हो, एलिडेड से सीधा देख करके खींच देते हो। तो पहला एंगल मेजरमेंट का कोई झंझट ही नहीं है। दूसरा, मैप जो है वो अलग से नहीं बनाना है, आप ऑन the ground जैसा आपका काम बढ़ता जा रहा है वैसा मैप अपने आप ड्रॉ होता जा रहा है। तीसरी बात, अगर अपना कंपास सर्वे है वहाँ पर क्या था दिक्कत, उसका मैप वो मैग्नेटिक का, आप वहाँ लेते थे कंपास जो मैग्नेटिक नॉर्थ से आपका एंगल मेजर करता था। अब आज के ज़माने में जहाँ आदमी अपना मोबाइल लेके चल रहा है, बहुत सारे उसके पास मैग्नेटिक फील्ड की इंस्ट्रूमेंट है, आसपास है, कहीं मेटल का कुछ वो पिलर लगा हुआ है, या जैसे कहीं टेलीफोन की वो जो अपने इलेक्ट्रिसिटी की लाइन निकल गई तो बड़े बड़े जो आयरन के मेटल हैं वो कहीं लगे हुए हैं खंबे, तो इस केस में आपकी जो निडल है वो डिस्टॉर्ट हो जाएगी और आपको सही नॉर्थ एक पूरे एरिया में सभी जगह आपको एक जैसा मैग्नेटिक फील्ड नहीं मिलेगा एक ही डायरेक्शन का।
इससे आपका जो मैप है वो फ़र्क उसमें डिस्टॉर्शन आ जाता है। तो ऐसी जगह में अपने पास सबसे अच्छा बचता है कि आप उन प्लान टेबल सर्वे ही करें। और क्योंकि जैसे अपने जो चेक लाइन ये इस टाइप के जो काम थे उन्हें यहाँ पर करने का बहुत ज़्यादा झंझट होता नहीं है, सीधा सीधा मैप बन जाता है, तो थोड़ा आसान है, मेथड आसान है, जल्दी हो जाता है और बहुत सारे जो साइड वर्क है उन्हें करने की यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ जाती है, तो इसलिए थोड़ा आसान हो जाता है। अब इसके जो चार मेथड है उन्हें कर लेंगे आप तो जो क्वेश्चन आया वो उसी टाइप के हैं। यहाँ पर ये पूछेंगे जब जब plotting that whole traverse from a single station, इसमें कहने का मतलब यह होता है कि यहाँ पर ये जो इसके जो मेथड है, जैसे मैंने आपसे बोला कि एक में क्या करेगा कि ये जो अपने डिफरेंट पॉइंट्स थे वो यहाँ पर प्लान टेबल जो है वो अलग-अलग पॉइंट पे लगा करके आ जाता है। तो इस टाइप से जो मेथड होता है इसे बोलते हैं ट्रेवर्जिंग, जिसमें जो प्लान टेबल लेकर के आप घूमते हो। उसी में दूसरा जो मेथड होता है वो होता है इंटरसेक्शन, जिसमें आप एक ही जगह पर खड़े हो जाओगे और यहाँ पर प्लान टेबल लगा दोगे और जो पोल है, रेंजिंग रॉड जो है उन्हें अलग-अलग एंगल पे लेके खड़े हो गए। तो बस यहाँ से एलिडेड से ऐसे देखोगे और लाइन ड्रॉ कर लोगे। तो इस हिसाब से आप यहाँ पर मैप पे उसी की इस पॉइंट से जो, जो मेजर एंगल वही होगा, जो डिस्टेंस होगी उसको उसी सेंटीमीटर में अपन यहाँ मैप बना लेंगे। तो इससे होगा क्या कि ये जो लाइनें अपनी ड्रॉ हो रही हैं बाद में इनको जोड़ लिया जाएगा तो अपना जो मैप है वो बन गया। तो इस टाइप से अपन ये रेडिएशन मेथड है। ये कौन सा मेथड है? ये है रेडिएशन। फिर बाद में इसी टाइप का एक इंटरसेक्शन आएगा। इंटरसेक्शन में अपन दो जगह से कर देते हैं, खासकर जैसे नदी वगैरह के इशू आ गए तो इंटरसेक्शन में इस टाइप से यूज कर लेते हैं। ट्रेवर्जिंग है, इंटरसेक्शन है, रेडिएशन है, फिर एक रिसेक्शन मेथड है। ये चारों की वीडियो लिंक दी गई है तो वहाँ पर कर लोगे। तो यहाँ पर यही है कि method of plotting while traverse from single station. तो इसके वो जब आप उन वीडियो को देखोगे तो आपको ये चारों चीज़ें जो हैं समझ में आ जाएगा। ये चारों मेथड से क्वेश्चन आते ही है अपने। नेक्स्ट अपना जो आएगा वो है लेबलिंग। देखो अभी तक अपन ने किया है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को, अब अपना काम बहुत सारी जगह वर्टिकल डिस्टेंस का काम रहता है, तो यहाँ पर अपन को लेबलिंग का काम करना होता है। यहाँ लेबलिंग कैसे करना है ये चीज़ें अपने लिए ज़्यादा मतलब नहीं है। यहाँ पर मेन अपना काम है इसके रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी है उसे। तो पहला तो ये है लेबलिंग मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या होगा, बहुत सारे लोगों को जैसे याद होता है ये जो है अपना इसे बोलते हैं हॉरिजॉन्टल प्लेन, और ये जो खड़ा होता है इसे बोलते हैं वर्टिकल। आपको कुछ जिन्हें याद नहीं रहता उन्हें याद होगा कि जब अपन कहीं हेलीकॉप्टर जहाँ उतरता है, अपना चॉपर जहाँ उतरता है, वहाँ पर इस टाइप से हेलीपैड जो बनता है वहाँ इस टाइप से एच लिखा होता है। और एच कैसे में लिखा है, बिल्कुल ज़मीन के इसी में लिखा है इस टाइप से, तो मतलब एच फॉर हॉरिजॉन्टल, और हॉरिजॉन्टल कैसे में है, जो सर एच जैसे में एच लिखा वो हॉरिजॉन्टल है।
दूसरा है डेटम लाइन, ये कई बार पूछी जा चुकी है, जनरल के पेपर में पूछी गई कि डेटम लाइन क्या होती है। जब वो जो अपने जो आईसो हाइट वगैरह इस टाइप के जो टर्म दे देते हैं उनमें डेटम लाइन डाल देते हैं, तो लोगों को कई बार समझ में नहीं आता कि डेटम लाइन है क्या। तो डेटम लाइन का मतलब होता है कि आपकी कोई भी इमेजरी लाइन जिससे आपका जो मैप है उसके जो डिफरेंट पोजीशन है उनको आप हाइट या गहराई जो है वो मेजर करते हो। जैसे आप किसी पहाड़ी एरिया में है, आपको मीन सी लेवल की ज़रूरत नहीं है, आपका एक बड़ा सा एरिया है, तो आप क्या बोल सकते हो कि आपने इसको मान लिया डेटम लाइन। अब उस इमेजरी लाइन से आपने अपना मान के चलो ये इमेजरी लाइन हो गई, इससे आप अपने जो एरिया के जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं उनको देख सकते हो कि ये आखिर आपका पॉइंट कितना ऊंचा है, ये पॉइंट कितना डेप्थ है गहराई में है। तो डेटम लाइन आपकी कोई इमेजरी लाइन हो सकती है। बस इतना याद रखो कि डेटम लाइन का जो यूज है वो किसी एरिया की जो हाइट वगैरह है उसके मेजरमेंट में की जाती है। इसके बाद एक आता है रिड्यूस लेवल। ये रिड्यूस लेवल का क्या पर्पज है कि जैसे आप कहीं देखो डेटम लाइन के साथ क्या है, डेटम लाइन एक मेन लाइन भी होती है, बहुत सारी जगह अपन जैसे मीन सी लेवल है उसको डेटम लाइन ले लेते हैं। लेकिन जब अपन को छोटी छोटी जगह की ज़रूरत पड़ती है, जैसे अपन मैप लेते हैं, आपने जैसे कि मीन सी लेवल से आपको जयपुर का पता पड़ गया कि जयपुर सिटी की हाइट कितनी है, लेकिन अगर आप जयपुर के जो सिटी का ही मैप बनाओगे तो हर जगह का जो मीन्स जो ऊंचाई है वो मीन सी लेवल से मेजर नहीं करते रहोगे। तो आप जयपुर लेवल पे जो एक डेटम लाइन बनाओगे उस डेटम लाइन से कोई पॉइंट कितना नीचे है कितना ऊपर है, तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं उनको करते हैं, उसे बोलते हैं हम रिड्यूस लेवल पे मेजर कर देना। एक आता है लाइन ऑफ कॉलिमेशन या लाइन ऑफ साइट, इसको ध्यान देते हैं। जैसे आप ये पॉइंट है, यहाँ पर आपने जैसे आपकी जो हाइट है जो भी है, यहाँ पर आपने अपने ट्राईपॉड पे आगे जा कर के अपना डम्पी लेवल रख दिया। डम्पी लेवल एक इंस्ट्रूमेंट है, आगे देखेंगे। तो डम्पी लेवल से जब आप देखोगे तो आपकी जो देखनी है हॉरिजॉन्टल की एक लाइन है जिस एंगल पे आप देखते हो, ये जो देखने है इसे मतलब इसी पे आप उससे नीचे या ऊपर नहीं देख सकते हो। तो ये जो है इसी को बोलते हैं अपन लाइन ऑफ कॉलिमेशन या लाइन ऑफ साइट। इसके बाद ये डेटम लाइन का यहाँ पर वो हो ही गया कि जो भी पॉइंट है, जैसे ये अपन ने एक डेटम लाइन ले ली तो अपने जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं उनकी जो हाइट या ऊंचाई है वो इसी से मेजर करें हम, वो है डेटम लाइन। तो ये हो गई डेटम लाइन, लेकिन हर जगह ये करना पॉसिबल होती नहीं है। तो फिर क्या करते हैं, छोटी छोटी एरिया के लिए अपन इस टाइप की लाइन ले लेते हैं और फिर जो ऊंचाई नीचाई है वो इस लाइन से ले लेते हैं। हमें ये पता होता है कि ये डेटम लाइन से इतनी ऊंचाई, तो ये जो लाइन से छोटी छोटी डिस्टेंस के लिए हम यूज़ कर लेते हैं इसे बोलते हैं रिड्यूस लेवल। इसी से किसी की ऊंचाई या गहराई जो है वो निकाल लेते हैं। डेटम लाइन और रिड्यूस लेवल के बाद एक टर्म और यूज किया जाता है, ये है बेंचमार्क।
ये ब्रिटिश ने क्या शुरू किया, जैसे अपने इंडिया का मैप बनाया। अब इन्होंने पूरे इंडिया का सर्वे करना शुरू किया था। तो उस टाइम पे क्या है, जो कराची है क्योंकि इंडिया में ही था और ये एक टाइप से इधर का जो एरिया था और इधर का साउथ का जो था उसके हिसाब से बीच में पड़ रहा था, तो इन्होंने मीन सी लेवल जो अपना लिया गया था वो कराची से ले लिया गया। अब क्योंकि कराची से आप ले लोगे, एक बार सर्वे का काम किया जाता है, उससे आपने क्या किया कि जैसे दिल्ली की ऊंचाई निकाल ली, आप एक बार मेजर करते करते चले गए और दिल्ली तक आ गए। अब दिल्ली में आप क्या करोगे, एक बार आपने दिल्ली की हाइट निकाल ली कि जो दिल्ली का कोई मतलब एक निज़ामुद्दीन स्टेशन है वो जो मीन सी लेवल है उससे कितना ऊंचा है, तो आपने निकाल लिया सपोज कि वो है 230 मीटर। अब एक बार कर लिया तो आप उसे फिक्स कर दोगे। फिक्स क्यों करोगे, जिससे ऐसा नहीं कि आपके पास हर साल यही काम हो कि आप यहाँ से मेजर करना शुरू किया, या फिर कभी आपको यहाँ पर मथुरा की डिस्टेंस निकालनी हो तो फिर आप दिल्ली से करोगे, ना कि यहाँ से करके ले आओगे। तो दिल्ली में जब आप एक बार काम कर देते हो तो वहाँ पर कुछ पिलर बनाते हो जिन्हें बोलते हैं अपन बेंच मार्क। इस टाइप की स्ट्रक्चर बनाई जाती है जहाँ पर जैसे ये पॉइंट जो है, ये जो रेड पॉइंट है, इन्होंने बना दिया कि सपोज ये 1907 जो भी मीटर हाइट है, कुछ भी है जो भी है इनकी, वो इन्होंने फिक्स कर दिया और इसकी जो हाइट है उसे फिक्स है। तो अब सबको मालूम है कि दिल्ली की जो मेजरमेंट जो हाइट है वो मीन सी लेवल से कितनी है, वो इस पर पूरे पर फिक्स है, ये पूरा परमानेंट है। इसकी बहुत सारी लंबी चौड़ी स्ट्रक्चर बनाई जाती है, उसको अपने काम की है नहीं। बस इतना समझ लो कि बेंच मार्क अपनी जो मीन्स हाइट है उसके लिए यूज किया है, लेबलिंग में यूज किया जाता है। अब इससे क्या होगा कि अगर दिल्ली के आसपास में या दिल्ली के आसपास जो कुछ भी मेजरमेंट चल रहा है वो इसी से करेंगे, अपन यहाँ से वापस कराची से काउंटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जो अपने पास सपोज जैसे ही अगर हम जयपुर की लेके आए और जयपुर के आसपास कोई कहीं इंडस्ट्री डल रही है, उसकी मीन सी लेवल से अगर डिस्टेंस की ज़रूरत है तो वो यहाँ पर जो बेंच मार्क होगा उससे मेजर कर लिया जाएगा, ना कि कराची से लेके। तो बेंच मार्क क्या है वो समझ में आ गया। पर्पज़ क्या है कि अपने जो एरिया है उसके डिफरेंट पॉइंट पे एक बार लगा दिया जाए तो उसके आसपास की चीज़ें उसी बेंच मार्क से अपन मीन सी लेवल काउंट करते रहते हैं। दूसरा इसमें जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं उसमें एक तो है डम्पी लेवल, दूसरा है स्टाफ। ये आपने ज़्यादातर रोड्स के पास में जब मूव करते हैं, इंजीनियर बैकग्राउंड से है तो आपको ये चीज़ें पता ही होंगी कि ये अपना हो गया डम्पी लेवल और ये है स्टाफ। तो इसमें ये देख करके अपन मेजर कर लेते हैं। अब क्योंकि डम्पी लेवल में क्या होता है कि एक ही चीज़ को मेजर की जा सकती है, जो भी डिस्टेंस है वो यही रहेगी, इसमें लाइन ऑफ साइट आपकी एक ही रहती है, आप इसे ऊंच नीच नहीं कर सकते हो, मतलब एंगल वगैरह पे काम नहीं कर पाते हो। तो अब क्योंकि हालांकि अब डम्पी लेवल काफ़ी एडवांस है, आप पहले शुरू किए थे चैन से, फिर आप आए थे कंपास पे, फिर आप आए प्लेन टेबल पे, उसके कंपेयर में ये जो डम्पी लेवल है ये काफ़ी एडवांस है। लेकिन क्योंकि डम्पी लेवल का जो लाइन ऑफ साइट है वो जो इसका प्लान है वो उसी में रहेगा, हॉरिजॉन्टल प्लेन में। ये अगर आप कहीं ऊंचाई में जो करना चाहते हो या नीचाई पे देखना चाहते हो तो मूव नहीं कर सकते, उसका एक ही एंगल रहेगा।
तो इसका एडवांस आज के टाइम पे चल रहा है थियोडोलाइट, जो आपको साइड में तो देख सकता है इसके साथ, मतलब दाएँ बाएँ तो डम्पी लेवल भी कर लेता है और वो भी कर लेता है, लेकिन डम्पी लेवल ऊपर नीचे नहीं कर सकता था, वो थियोडोलाइट उसे भी मेजर कर सकता है। यहाँ पर रिलेटेड जो टर्म है उनमें एक आता है back sight reading, fore sight reading और चेंज पॉइंट, ये तीन टर्म और है, इन्हें देख लेते हैं। जैसे आपने जो सर्विंग करना शुरू किया, ये डम्पी लेवल लेके गए और आपने यहाँ से सपोज ये अपना बेंच मार्क था, यहाँ से करना शुरू किया और आपको यहाँ तक आना था, तो आप क्या करोगे, सपोज यहाँ पर आपने अपना एक ट्राईपॉड लगा दिया, मतलब ये ट्राईपॉड पे आपने अपना डम्पी लेवल लगा दिया। डम्पी लेवल लगाने के बाद क्या करोगे आप, आपको जाना तो इधर था, आपने क्या किया कि यहाँ पर डम्पी लेवल का ये जो लाइन ऑफ साइट है या एंगल ऑफ कॉलिनेशन, जो कॉलिमेशन है, उसमें आपने यहाँ एक तो पीछे की साइड देखा कि ये जो पोल है ये कितना मार्क है, यहाँ पर आपने वो रेंजिंग रॉड लगा रखी होगी या यहाँ पर जो स्टाफ है उसे लगा रखा होगा, तो स्टाफ पे रीडिंग कर लोगे। तो क्योंकि आपको जाना इधर था, आपने एक बार पीछे की साइड देखा इसे और यहाँ पर पीछे की साइड देख करके आपने यहाँ पर मेजर कर लिया। सपोज इसकी जो डिस्टेंस है मेन सेव लेवल से जो हाइट है इसकी वो पता है, इससे यहाँ पर मेजर करके आपको ये पता पड़ गया कि ये एक्चुअल में ये पॉइंट मीन सी लेवल से कितना है। तो यहाँ मतलब डेटम लाइन से ले लो या मीन सी लेवल से, तो आपको अपने कैमरे की इसकी यानी कि जो डम्पी लेवल है इसकी हाइट मालूम पड़ गई कि ये डेटम लाइन से कितना ऊपर है। अब आप आगे की साइड देखोगे, आपका यहाँ पर रेंजिंग रॉड सपोज लगी हुई है, तो इसे हम बोलते हैं फोर साइट, यानी कि फोर साइट एक्चुअल में ये वाली रही, और अगर बीच में भी कुछ ले रहा है तो इन्हें बोल दिया अपन ने इंटरमीडिएटरी साइट। तो मैंने कि एक बार ये लेवल लगाने के लिए जो अपन डिफरेंट टाइप के मेजर करते हैं, तो जो सबसे फ्रंट की होती है उसे फोर साइड सबसे आगे की, और सबसे बैक वाली होती है उसे बोलते हैं बैक साइड रीडिंग, बीच वालों को इंटरमीडिएटरी साइड हो गए। एक बार मेजर करने के बाद फिर अपन इस सिस्टम को यानी कि डम्पी लेवल को उठा के लेके आएंगे और फिर उसे दूसरी जगह फिर लगा देंगे। अब दूसरी जगह लगाने के बाद इसकी डम्पी लेवल की ऊंचाई क्या है डेटम लाइन से, ये कैसे पता पड़ेगी? तो क्या करना पड़ेगा, जो यहाँ पर अपना फोर साइड था उसी वो वहीं पे लगा रहेगा, इसको फिर इसे वापस देखा जाएगा, इसे देखेंगे और इससे हमें इसका लेवल पता पड़ जाएगा। तो इधर से जो मेजर था, इधर से जो मेजर किया, उनके बीच का डिफरेंस यहाँ का डिफरेंस हो गया। मतलब अब हमें ये कंफर्म हो गया कि हम पहले से कितनी ऊपर आ गए हैं। तो इस टाइप से हमें डम्पी लेवल से यहाँ का लेवल पता पड़ गया। तो यहाँ पर हमने पीछे देखा तो ये बोल दिया बैक साइड रीडिंग, अगर एक दो रीडिंग और ली तो ये अपनी इंटरमीडिएट हो गई। और ऐसी इसमें जो फ्रंट के लिए फिर इसे क्या बोलेंगे, फोर साइड रीडिंग। तो यहाँ पर आपके दो बेसिक टर्म थे, फोर साइड रीडिंग क्या होती है, बैक साइड रीडिंग क्या होती है, और तीसरा होता है चेंज पॉइंट। तो ये जो पॉइंट जहाँ पर फोर साइड और बैक साइड एक साथ हो रही थी, इसको बोलते हैं चेंज पॉइंट। जहाँ पर डम्पी लेवल एक्चुअल में ये एक जो रीडिंग का मोड अपना ये वाला है, दूसरा ये वाला है, तो ये पॉइंट वो है जहाँ से एक से दूसरे पे चेंज करते हैं।
अब इसका कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि dumpy level use for, dumpy level किसमें करते हैं, तो प्लांटेबल सर्वे ज़रूरत नहीं है, तो डम्पी लेवल अपना लेवलिंग में करते हैं। ये सॉइल सर्वे, अब सॉइल सर्वे में अभी लेवलिंग का काम हो जाता है। अब जहाँ लेवलिंग सीधा लिख रखा है तो कोई मुद्दा ही नहीं है, अगर नहीं होता तो फिर अपन सॉइल सर्वे भी लगा सकते थे। यहाँ पर ये जो है इसमें देखो कि डम्पी लेवल जो था यहाँ तक, डम्पी लेवल में ये जो है लेवल, इसकी लाइन ऑफ ये जो है वो फिक्स है, इसे आप ऊपर नीचे मूव नहीं कर सकते, जैसे यहाँ पर बोला था। जबकि ये जो है इसे बोलते हैं थियोडोलाइट। इसमें क्या होता है, आप देख सकते हो कि मूवेबल है तो ये ऊपर नीचे भी मूव कर सकता है और दाएं बाएं भी मूव कर सकता है, क्योंकि यहाँ से ये इजीली मूव किया जा सकता है। तो ये दाएं बाएं और ऊपर नीचे दोनों ही मूव कर लेता है, जबकि जो अपना डम्पी लेवल है वो केवल दाएं बाएं कर पाता था, ऊपर नीचे नहीं कर पाता था। तो ये रहा, क्या बोलेंगे इसे, थियोडोलाइट। अब यहाँ क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो पैसोमीटर कौन सा रॉन्ग है। पैसोमीटर जो था वो डिस्टेंस मेजरमेंट, ये वाला अपना पहले ही स्टार्टिंग में कर लिया था, ये अपना सही था। प्रिज्मेटिक कंपास ये होल सर्कल बेयरिंग में यूज करते थे, ये भी अपना सही था। तीसरा था थियोडोलाइट। थियोडोलाइट था वो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करने में ये वाला, तो ये भी अपना आंसर सही है। तो इसका ये जो प्लानीमीटर है यही गलत था, तो यही इस क्वेश्चन का क्योंकि रॉन्ग करना था तो अपना यही आंसर आएगा। अब प्लानीमीटर क्या होता है इसे आगे की स्लाइड में डिस्कस करेंगे। एक नहीं और क्वेश्चन है vertical and horizontal angle measurement. Vertical और हॉरिजॉन्टल दोनों ही एंगल किससे मेजर करते हैं, तो वहाँ पर देखो डम्पी लेवल से हम केवल हॉरिजॉन्टल को कर सकते हैं, वर्टिकल को नहीं कर सकते थे, तो वो अपना आ गया थियोडोलाइट। और जो क्लिनोमीटर है उससे अपन एक्चुअल में हॉरिजॉन्टल करते हैं, वर्टिकल एंगल मेजर नहीं करते। क्लिनोमीटर को आपने उसमें देखा होगा, हम्म, अपना जो फॉरेस्ट मेंसुरेशन था उसमें बताया गया था ये। अब अपना अगला चैप्टर आ जाएगा कंटूरिंग। अभी तक अपन ने जो लेबलिंग की थी इसमें क्या किया था कि जो अपने पॉइंट्स थे, डिफरेंट जो एरिया के पॉइंट्स थे, उनको एक जो हाइट है उनकी कितनी हाइट है, कहाँ पर क्या है, ये मेजर किया। लेकिन क्योंकि जैसे अपना जो थ्री डी है, थ्री डी तो अपन पेपर पर बना नहीं सकते, तो उसे क्या बनाएंगे, टू डी में ही बनाएंगे। तो ये टू डी में इस टाइप को जो बनाना वो है अपना कंटूरिंग। वैसे भी कंटूर का आपने सुना होगा, कंटूरिंग कहाँ करते हैं, तो जो अपनी हिली रीजन है उन्हीं में कंटूरिंग करेंगे। तो कंटूरिंग जो है इसमें तीन चार टर्म है, वो टर्मिनोलॉजी अपने देख लेना और अपना काम हो जाएगा। जैसे आपका लेबलिंग में अपन लेवल की ये डिफरेंट जो है हाइट निकाल लिया कि यहाँ पर जैसे ये हंड्रेड है जो भी है, तो ये एक लेवल प्लान है, दूसरा लेवल प्लान है, तीसरा लेवल प्लान है।
इनके बीच का जो इंटरवल है ये है कंटूर इंटरवल। इसे अगर ऐसे बनाएंगे तो इसमें क्या है कि जैसे 100 मीटर वाला ये है और 98 वाला ये है, तो इसके मीटर के जो है ये है हॉरिजॉन्टल, मतलब हॉरिजॉन्टली ये एक लेवल दूसरे लेवल से कितना आ रहा है, मतलब एक पे, और अगर वर्टिकली देखा जाए तो इसे बोला कंटूर इंटरवल। इनमें कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, बस ये है कि अगर इससे हमें ये समझ में आ जाता है कि जो एंगल है यानी कि जो स्लोप है वो तेज़ है या धीरे धीरे है, क्योंकि यहाँ पर सेम जो है एक मीटर गिरने के लिए बहुत कम तेज़ी से गिर रहा है, मतलब यहाँ का जो स्लोप है वो तेज़ है, इसलिए यहाँ पर एक मीटर हाल ही थोड़ी देर में ही गिर गया, इतनी डिस्टेंस में ही गिर गया। लेकिन यहाँ पर अगर स्लोप है, अपना स्लोप थोड़ा जेंटल है, मतलब बहुत कम है, तो यहाँ एक मीटर में आपको ज़्यादा डिस्टेंस कवर करनी है। तो ये अपन को हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट में ये देख लेते हैं। इसमें कंटूरिंग में दो तीन टर्म और हैं, जैसे इसमें एक होता है कंटूर लाइन, जो अपन इस टाइप की कंटूरिंग करते हैं तो उसमें ये जो लाइन बनाते हैं इस टाइप की राउंड राउंड सी, तो वो है कंटूर लाइन, और एक लाइन दूसरी लाइन के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो है कंटूरिंग इंटरवल। कंटूरिंग की जो मैप में बनती है वो जनरली तीन टाइप के बना देते हैं, मतलब तीन टाइप के शो किए जाते हैं। अगर अपनी जो लाइन है वो ऑलमोस्ट पैरेलल चल रही है, अगर मान के चलो ये छोटा सा पार्ट ले लिया तो यहाँ की लाइन है बिल्कुल पैरेलल चल रही होंगे, तो इस केस में हम समझ सकते हैं कि यहाँ का जो स्लोप है वो या तो वो बिल्कुल एक सा ढलान है, इसमें एक साइड से ढलान हो रही है, इसमें ज़्यादा ऊंच नीच नहीं है। तो जैसे हंड्रेड है या नाइन्टी पॉइंट फाइव है, नाइन्टी फिर एटीन पॉइंट फाइव, मतलब ये ढलान है वो भी बिल्कुल एक सी है और ये प्लान भी एक तरफ झुका हुआ है। जैसे आप अपनी किताब बुक जो है उसे एक साइड से हल्का उठा दो तो वो बिल्कुल एक सा हो जाएगा, इस टाइप का हो गया। तो ये है अपना यूनिफॉर्म स्लोप। दूसरा इस टाइप के है कि आपके पास जो सर्कल में होंगे, इसका मतलब ये तो कंफर्म है कि यहाँ पर या तो उठाव है या गहराई है। अब अगर आप यहाँ पर देखो कि यहाँ पर तो यूनिट दिया है वो हंड्रेड है और बाहर है एक सौ बीस, इसका मतलब बाहर ज़्यादा ऊंचाई है और अंदर है गहराई, मतलब कम है। तो इसका मतलब है ये नीचे की तरफ जा रहा है, यानी कि यहाँ है गड्ढा, डिप्रेशन है। और अगर ये बीच ऊपर उठ रहा है, यहाँ डिजिट ज़्यादा है और यहाँ कम है, इसका मतलब यहाँ से जाने पे ये थोड़ा उठाव है। तो इसका, इसका मतलब है कि ये किसी हिल की कंटूरिंग है। तो कंटूरिंग मैप में जनरली ये तीन चीज़ें पढ़ते हैं, अपना काम इतने से हो जाता है। क्वेश्चन यही है कि if the level of contour line increasing from outer to inner portion, अगर बाहर से अंदर की साइड जाते हैं और जो कंटूर लाइन जो है उसका नंबर जो है वो बढ़ रहा है तो क्या होगा, तो फिर वो अपनी हिल हो जाएगी। इसमें ये जो बेसिक था अपना Forest Surveying का, इसमें सर्वेइंग वाला पार्ट अपना कंप्लीट हो चुका है।
इसमें कुछ रिलेटेड चीज़ें हैं जिन्हें इस पूरे सब्जेक्ट में डिस्कस नहीं किया गया है, क्योंकि जो अपना Forest Surveying है ये यहाँ पर एक्चुअली जो बुक यूज करते हैं एकेडमिक में, उसमें काफ़ी कुछ चैप्टर और भी हो जाते हैं। तो कई बार जो क्वेश्चन है वो अपने सिलेबस में तो ठीक है, राजस्थान के सिलेबस का पूरा हो गया, लेकिन जो आउटर पार्ट है उससे भी कभी-कभी क्वेश्चन होते हैं। कुछ ऐसे हैं जो रिलेटेड क्वेश्चन है, उन्हें यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। खासकर इसमें जैसे कि अपने जो टूल थे, टूल में एक तो था पीडोमीटर और दूसरा है पैसोमीटर। तो इस टाइप के जो टूल पे कभी क्वेश्चन आ जाते हैं तो कन्फ्यूजन हो जाता है। या जैसे ये है प्लानीमीटर, तो अब इन्हें अभी तक सिलेबस में तो नहीं पढ़ा, लेकिन इस पर टर्मिनोलॉजी से क्वेश्चन आ जाते हैं तो उन्हें देख लेते हैं। जीएस के पेपर में भी आ जाते हैं। इनमें जैसे अगर पहले प्लानीमीटर कोई पकड़ लें तो जैसे अपने जो बड़े-बड़े प्लान पहले के ज़माने में जो मैप बनाए जाते थे, आज के टाइम पे तो पूरा कंप्यूटर पे काम होता है, लेकिन पुराने ज़माने में जब ये मैप बनाए जाते थे तो इतने बड़े मैप को किस स्केल से मेजर करें, ये बहुत चीज़ें आसान नहीं थी। तो उसके लिए फिर एक मशीन बनाई गई जिसे बोला गया प्लानीमीटर या एक टाइप से प्लेटोमीटर। ये क्या करता था, इस पूरे का अगर आपको एरिया मेजर करना कि आखिर कितना एरिया है, तो इसमें करना क्या होता है, ये वाला जो है इसको यहाँ से ऐसे करके आप घुमा दो, ये अपने आप यहाँ एरिया दिखा देता था। कैसे दिखा देता था, यहाँ पर एक गु-, मतलब रिंग लगी है, मतलब गोल राउंड है, जैसे अपना मीटर नहीं होता इस टाइप का राउंड है। तो जैसे जैसे ये डंडा घूमता है ये यहाँ पर भी मेजर करता है और यहाँ पर ये एंगल मेजर करता है। तो इस टाइप से फाइनल में ये टोटल डिजिट में दे देता है कि ये कितना सेंटीमीटर स्क्वायर का एरिया है। तो इससे हमें एरिया मेजर करना या फिर हमें इसका रोड के बीच की दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस मेजर करना या फिर मतलब मैप को बनाना या मैप की रीडिंग करना, ये चीज़ें आसानी हो जाती हैं। तो पुराने ज़माने में world war one, world war two पे जो काम करते थे मैप, बड़े-बड़े जो मैप बनते थे वो प्लानीमीटर से ही बनते थे। इसी को प्लानीमीटर बोलते हैं या प्लेटोमीटर, एक ही बात है। आज के टाइम पे आपको जो राहुल गांधी वाला केस बताया था वो क्या था उनका, पैसोमीटर। पेस का मतलब होता है कदम, तो ये जो है वो नंबर ऑफ पेस काउंट करता है। ये जो मीटर होता है ये अपने कदमों को काउंट करता है। अब क्योंकि आपको पता है कि एक कदम की जो, एक कदम की जो डिस्टेंस होती है वो लगभग होती है पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर, ऐसे कुछ है। तो ये जो डिस्टेंस है वो फिक्स ही होती है, ऑलमोस्ट फिक्स ही होती है। सो अगर आपके कदम के नंबर पता पड़ जाए तो मल्टीप्लाई इससे कर दो तो निकाला जा सकता है कि आखिर आपने कितनी जर्नी की। और फिर क्योंकि जो मशीन है उसे जीपीएस से भी लोकेशन ले लेती है, तो फिर उससे वो आपके एंगल को एक्चुअल में आइडेंटिफाई कर लेती है कि आपके स्टैंडर्ड, आपके जो कदम है उनकी डिस्टेंस क्या रहती है। तो पैसोमीटर है वो काउंट करता है आपके कदम को, उस हिसाब से निकाल लेता है। दूसरा होता है पीडोमीटर। पीडोमीटर एक्चुअल में आपकी डिस्टेंस मेजर करता है, वो आपके कदम ना करके आपकी जीपीएस लोकेशन से आपके ये दिख लेता है कि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कैसे गए। तो पीडोमीटर और पैसोमीटर में ये थोड़ा डिफरेंस रहेगा कि पैसो है वो पेस कदम उससे निकालेगा। और पीडो से आपको वैसे ही होगा, पीडोलॉजी है वो ज़मीन को, सॉइल की स्टडी को बोलते हैं पीडोलॉजी। तो पीडो का मतलब होता है सॉइल, सरफेस। तो सरफेस को मीटर करना मतलब सरफेस को मेजर करना मतलब सरफेस को डिस्टेंस को मेजर करना। तो पीडोमीटर और पैसोमीटर में दोनों डिफरेंस है थोड़ा, और पर्पज यही कि दोनों को ही अपन डिस्टेंस मेजरमेंट में यूज कर लेते हैं। इसके अलावा दो इंस्टीट्यूट जो इंस्ट्रूमेंट है वो और है, इसमें एक है सेक्सटेंट और दूसरा है घाट ट्रेसर। इन पर भी क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं। इसका जो यूट्यूब लिंक है इस पर एक बार देख लेना। ये सेक्सटेंट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो पूरा सर्कल होता है इसका ये होता है वन सिक्स, ये जो है यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरे सर्कल का वन सिक्स होता है, इसलिए बोलते हैं सेक्सटेंट। अब इसका पर्पज क्या है, पर्पज है एंगल मेजर करना। यहाँ पर ये लगा होगा, जैसे ये है, इससे ये देखेंगे साइड पे, और इससे ये लाइन जो है वो उसके हिसाब से ये मेजर करते हैं इसका एंगल। इससे ये जो भी चलता है इनका वीडियो में आपको ज़्यादा क्लियर दिखा दिया जाएगा। तो आपको एक तो याद रखना है कि सेक्सटेंट है, इससे भी आप क्या यूज करते हैं, एंगल मेजर करते हैं। दूसरा होता है घाट ट्रेसर। इसमें भी ये होता है कि इसे हम इसे किसी वायर से लटका लेते हैं और इससे सामने जो पॉइंट है उसे देखा जाता है। तो अगर ये जो है वो ऊपर की तरफ जाएगा तो ये घाट ट्रेसर थोड़ा नीचे की तरफ खिसकेगा इधर को, और अगर हम इसे नीचे की तरफ देखेंगे तो घाट ट्रेसर जो है वो आगे की तरफ, मतलब आगे की तरफ खिसकेगा या पीछे की तरफ खिसकेगा। तो ये जो खिसकता है इससे इसका एंगल निकाल लेते हैं, तो ये भी एंगल मेजरमेंट में यूज कर लेते हैं घाट ट्रेसर। गूगल इस पर एक बार यूट्यूब पे देखोगे तो ये दोनों के ही इजीली मिल जाते हैं। अब इस पे कुछ अपने क्वेश्चन थे, जैसे एक तो अपना स्टार्टिंग से क्वेश्चन चल रहा है जिसमें पैसोमीटर डिस्टेंस मेजरमेंट का अपना हो चुका था, थियोडोलाइट का बता ही चुके हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल का, प्रिज्मेटिक कंपास जो है उसका हो गया था होल सर्कल बेयरिंग। अब यहाँ पर था मेन मुद्दा अपना प्लेनीमीटर का, तो प्लेनीमीटर का ये मेजर करना था, यहाँ पर इन्होंने स्लोप मेजरमेंट लिख रखा था, तो ये नहीं होगा अपना, तो इसका आंसर ये था क्योंकि रॉन्ग पूछा था इन्होंने, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है instrument use for computing the area from the plan of a plot, इसलिए तो इसे प्लॉटोमीटर बोलते थे क्योंकि उसका एरिया मेजरमेंट में करना है, मतलब यूज करते थे। इसकी यूट्यूब लिंक ये दी गई है। यहाँ पर ये इसका क्या करेंगे तो अपन यहाँ पर है प्लानीमीटर या प्लेटोमीटर। पीडो अलग है, पीडोमीटर मतलब मैंने बोला था पीडो मतलब सॉइल मतलब कदम, तो ये भी डिस्टेंस मेजरमेंट में यूज़ करते हैं ना कि एरिया में। एलिडेड जो है वो अपना जो प्लान टेबल सर्वे है उसमें एक टूल होता है उसे यूज बोलते हैं एलिडेड, और घाट ट्रेसर है एंगल मेजरमेंट में। अपना आंसर आ गया ये। यहाँ Forest Engineering को भी लास्ट में देख लेते हैं इस वीडियो के साथ में। Forest Engineering में आपको कुछ अलग से नहीं पढ़ना है, इंजीनियरिंग के दो पार्ट होते हैं।
क्योंकि अभी तक अपने सर्विंग और लेवलिंग तो कर ली, अब उसका कंस्ट्रक्शन जो अपना Forestry का मेन पर्पज है जिसके लिए अपने सर्विंग लेवलिंग की थी वो वाला काम है। और कंस्ट्रक्शन में अपन क्या करेंगे, खासकर जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है या रोड कंस्ट्रक्शन है उनकी चीज़ें हैं। तो अब रोड कंस्ट्रक्शन में रोड के टाइप वगैरह पढ़ चुके हैं, अब कैसे बनानी है रोड वो अपने सिलेबस में पार्ट नहीं है, वो फिर पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट बना के चला जाता है। यहाँ पर अपना जो पर्पज है वो है बिल्डिंग का। तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में यानी कि Forest Engineering में दो पार्ट आते हैं, एक तो है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लिए कौन-कौन सा मटेरियल चाहिए और दूसरा वो कंस्ट्रक्शन कैसे किया जाएगा। यहाँ पर जो अपने सिलेबस में है वो केवल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है। बिल्डिंग का जो मट-, मतलब बिल्डिंग के मटेरियल है, बिल्डिंग को कंस्ट्रक्शन कैसे करना, उसकी दीवारें कैसे जोड़नी, ये अपने सिलेबस में नहीं था, इसलिए उस चीज़ को नहीं बताया गया और वो लगा भी नहीं कि इतना इम्पोर्टेंस है, क्योंकि अगर उसको ज़्यादा पढ़ने जाएँगे तो सिलेबस थोड़ा और बढ़ जाएगा। तो यहाँ बिल्डिंग मटेरियल में देख लेंगे कि अगर अपन जो बिल्डिंग बनाते हैं उसमें कौन-कौन सा मटेरियल है जिसे अपन यूज करते हैं। इनमें अब होगा क्या, एक तो अपन जैसे कहीं भी मकान बनाते हैं तो जनरली नींव वगैरह है, या मकान भी बनाते हैं तो उसमें एक तो अपन पत्थर यूज कर लेते हैं। फिर पत्थर के टाइप वगैरह है, जैसे तीन टाइप के होते हैं, इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक, ये सब लोग आप ज्योग्राफी में वैसे भी जनरल पढ़ रखा होगा, इन चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत है नहीं। तो पहला है कि पत्थर वगैरह हमने यूज़ कर लिए, और फिर एक अच्छे टाइप के पत्थर के क्या कैरेक्टर हो सकते हैं, खाली पीले की चीज़ है। दूसरा मुद्दा जो अपना आता है वो है अपने ब्रिक्स। मेनली जो यूज करते हैं वो ब्रिक्स, जो अपने गुम्मा होते हैं, ईंट होती है, उसे यूज करते हैं, जो कि अपनी किलन मतलब पकी हुई ईंट होती है। अब वहाँ पर किलन के तीन चार टाइप होंगे, वो चलते रहते हैं, इनसे अपने ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। एक जो क्वेश्चन आ सकता है वो आता है किलन के यानी कि जो ब्रिक्स है उसके साइज पे कि ब्रिक्स का स्टैंडर्ड साइज क्या होना चाहिए। तो ये वैसे तो स्टैंडर्ड साइज में थोड़ा बहुत स्टेट हिसाब से वेरिएशन हो सकता है, लेकिन इनमें कोई ब्रिक्स का एक स्टैंडर्ड जो साइज है वो देख लो। इनमें से इनमें जो भी रट्टा आपको मारना आसान जाए, ये थोड़ा आसान जाता है, उन्नीस, नौ और नौ सेंटीमीटर का, इसे कर लो। या फिर आपके में अगर कोई बेसिक आप लोगों क्योंकि ज़्यादातर इंजीनियर हैं और ये चीज़ें क्योंकि प्रैक्टिकली थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, तो अगर कोई स्टैंडर्ड साइज आप लोगों को मालूम है तो उसे शेयर कर दें ग्रुप पे, जिससे इवन हम लोगों को तब मालूम पड़ जाए कि ऐसा, क्योंकि यहाँ पर जो नाइन सेंटीमीटर बाय नाइन सेंटीमीटर है ये थोड़ा मैच नहीं बैठता। आपकी जो ब्रिक्स होती है वो लंबाई में ज़्यादा होती है, थोड़ी चौड़ाई में कम होती है और ये थोड़ा और कम होती है। तो ऑब्वियसली डिस्टेंसेस का जैसे एक है, दो है और ये चार है, इस टाइप का रेशियो चलता है, one ratio two ratio four. अब यहाँ पर ये नाइनटीन नाइन नाइन ये इस रेशियो को फॉलो नहीं कर रहा, तो एक्चुअल में क्या ये हम लोगों को कहीं मिला नहीं है। ये जो वेस्ट बंगाल की जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की जो ट्रेनिंग वाली बुक है उसमें इस टाइप का डाटा था, तो वहीं से ये लिया गया था। तीसरा अपना आता है चूना। चूना क्या होगा, कैल्शियम कार्बोनेट। पुराने ज़माने के जो मकान है वो सीमेंट के नहीं होते थे, वो चूना वगैरह का बनाते थे उससे। चूना के साथ क्या फंक्शन करते हैं, ये नॉर्मल सी चीज़ें ना आप पढ़ लोगे आराम से हो जाएगा। बस आप इतना याद रखो कि चूना होता क्या है। तो एक तो होता है चूना कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट ही होता है, लेकिन उसका हाइड्रोक्साइड ये हो गया और कैल्शियम ये हो गया।
नेक्स्ट उसमें आता है अपना सैंड। सैंड क्या होता है? सिलिका होता है, जो अपना रेत है, सिलिका के क्या काम है इन्हें देख लो। इनमें जो अपना क्वेश्चन जो आएगा, एक तो ये है बल्किंग ऑफ सैंड के जब पानी डालते हैं तो सैंड जो है उसका साइज एकदम बढ़ता है, फिर रिड्यूस हो जाता है, तो इस पर बल्किंग ऑफ सैंड पाया जाता है। क्वेश्चन जो आपके आ सकते हैं वो एक तो सुर्खी पे आ सकता है कि आखिर सुर्खी है क्या। दूसरा क्वेश्चन आता है मोटर पे, जो आप गारा बनाते हो मोटर, उस पे आएंगे। यहाँ सीमेंट वाले मुद्दे पे ये देख सकते हैं कि सीमेंट जो है वो किस किस से मिलके बना होता है, सीमेंट में क्या क्या कंपोनेंट है और डोमिनेंट क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट, जो अपना चूना होता है वही यहाँ पर होता है सीमेंट में। बस ये है कि इसके साथ कुछ अदर चीज़ें और मिल जाती हैं तो वो काम चल जाता है, ज़्यादा चीज़ें कुछ है नहीं। मेन मुद्दा अपना जो क्वेश्चन आता है वो मोटर पे आता है कि ये मोटर क्या होता है, जो गारा होता है जिसमें अपन सब चीज़ों को मिला मिलू करके पानी है, सीमेंट ले लिया, रेत वगैरह ले लिया, या रेत थोड़ी महंगी पड़ रही तो उसकी जगह सुर्खी ले ली और उसे मिला के जो गारा बनाते हैं जिसे एज ए प्लास्टर में यूज करते हैं वो रहा मोटर। तो ये या तो ये पूछा जाता है कि मोटर किससे मिलके बना होता है, क्योंकि जो एग्जामिनर है जिसने आपका पेपर सेट किया है वो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का नहीं होता है, वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से या Forestry का एकेडमिक से होता है और उन्हें इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा कोई आइडिया होता नहीं है। तो जनरली सिंपल सी चीज़ पूछ लेते हैं कि ये मोटर क्या है। बहुत सारे लोगों को तो यही समझ में नहीं आता कि ये मोटर है क्या, वो गारा न समझ के मोटर गाड़ी वो व्हीकल समझ लेते हैं इसे। फिर टाइप ऑफ मोटर रहेंगे कि जैसे मड मोटर है, लाइम मोटर है, सीमेंट मोटर है, ये तीन टाइप के हैं। जैसे घरों में जो आपने देखा होगा विलेज लेवल पर कई बार जो कंस्ट्रक्शन किया जाता है तो अपनी जो मिट्टी है, मिट्टी को ही प्लास्टर बना करके ईंटों को चिपका के बना दिया जाता है, तो अपनी हो गई मड मोटर। फिर चूने वाला ऐसा हो गया या फिर सीमेंट वाला हो गया, यहाँ पर अपना मोटर का काम हो जाता है। फिर ज़्यादा क्वेश्चन इस पर आते नहीं है। आजकल जो कंक्रीट का काम है वो बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो फिर कंक्रीट में देख सकते हो जैसे अपनी छत वगैरह है वो पूरी कंक्रीट की होती है आजकल, जैसे आरसीसी बोलते हैं। फिर आपको इसके आरसीसी है मतलब रीइंफोर्स रीइंफोर्स कंक्रीट जो होते हैं उसके टाइप मिल जाएंगे, जैसे रीइंफोर्स सीमेंट कंक्रीट जिसे अपन आरसीसी बोलते हैं वो है। फिर इसके चार टाइप होते हैं, जैसे ब्रिक्स कंक्रीट है, गांव में आजकल इसी को आरबीसी यूज करते हैं, जो RBC red blood corpuscles zoology में आपने वो भी पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ रीइंफोर्स ब्रिक्स कंक्रीट काम करते हैं। दो और है, फाइबर इन्फोर्स कंक्रीट है, और ये चौथा देखा होगा आपने दिल्ली में यूज करते हैं। दिल्ली की जो अपने मेट्रो के पिलर हैं उनमें आपको इस टाइप के वायर लगे दिख जाएंगे साइड से पिलर पे, तो इन्हें बोलते हैं रीस्ट्रेस्ड कंक्रीट। तो इस टाइप के चार जो कंक्रीट है, मोटर है, इन पर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो फॉरेस्ट में जो Forest Engineering है इसमें अपना जो क्वेश्चन आए वो मटेरियल पे आएंगे, आपको कैसी बिल्डिंग खड़ी करनी है, ईंटों को कैसे जमाना है, उन चीज़ों पे ज़्यादा कोई क्वेश्चन आता नहीं है। यहाँ पर अपना जो Forest Surveying and Engineering है वो हो जाता है कंप्लीट।